हाय एवरीवन, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल, सभी का स्वागत है बेटा NEET Adda247 पे। My name is nitesh devnani और favourite chemistry educator and mentor. I hope सभी लोग बढ़िया होंगे, सभी लोगों की पढ़ाई बहुत जोर और शोर से चल रही होगी बेटा। रफ्तार में सभी लोगों का स्वागत है। डे 8 पे बेटा हम लोग पहुंच चुके हैं। कंसिस्टेंसी के साथ आप लोगों की क्लासेस चल रही हैं, क्योंकि बेटा हम लोगों को लगभग लगभग 25 दिनों में 25 चैप्टर कंप्लीट करने, मतलब पूरी की पूरी जो केमिस्ट्री है वो आप लोगों की कंप्लीट करनी है। और बेटा केमिस्ट्री इस तरीके से कंप्लीट करनी है कि आप लोगों के neet के एग्जामिनेशन में 160 नंबर तक आ सके, है ना। टारगेट बेटा है हमारा कि आप लोग बेटा 160 के ऊपर जाओ, ठीक है। 170 भी जा सकते हो, हो सकता है किस्मत बढ़िया हो तो बेटा 180 भी आप लोग टच कर सकते हो, लेकिन हमारा जो टारगेट है वो बेटा 160 प्लस से ऊपर कैसे आप लोग रफ्तार को पढ़ाई करो ताकि आप लोगों के इतने अच्छे नंबर आ जाए, ठीक है बेटा। ये आप लोगों का वन स्टॉप सोल्यूशन है, यहीं से ही बेटा आप लोगों के मैक्सिमम मार्क्स आएंगे। मैंने आप लोगों को पहले ही बोल दिया है कि इसी चैनल पर बेटा, इसी चैनल पर मैं आप लोगों को 3 बार कम से कम, है ना, कम से कम 3 बार बेटा मैं आप लोगों को केमिस्ट्री का सिलेबस करवाऊंगा before your NEET 2024, before your NEET 2024 कम से कम बेटा 3 बार आप लोग मेरे साथ ही केमिस्ट्री का सिलेबस करने वाले हैं। इसलिए बेटा रफ्तार बेहद ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग को ये रेगुलरिटी के साथ फॉलो करनी है, ठीक है। यहाँ पे देखिए बेटा शेड्यूल एकदम सही है, शेड्यूल एकदम सही है बेटा, है ना। फ्राइडे, फ्राइडे आ चुका है आज, आज हम लोग redox reaction कर रहे हैं और redox reaction कंप्लीट हो जाएगा, 2 से 2.5 घंटे में आपका पूरा पूरा चैप्टर फिनिश हो जाएगा, ठीक है। चलिए बेटा, चलिए बेटा, क्या आप लोग ने बेटा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लिया है? टेलीग्राम चैनल बेटा ज्वाइन करके रखिएगा, टेलीग्राम चैनल बेटा ज्वाइन करके रखिएगा। यहाँ पे बेटा आपको सारी चीजें अपडेट होंगी, सारी चीजें अपडेट होंगी। ये देखिए शॉर्ट नोट्स ये आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे। यहाँ पे देखिए ये आप लोगों की मैजिक डीपीपी, मैजिक डीपीपी क्या है, जिसमें आप लोगों के न्यू टाइप के क्वेश्चन है। न्यू टाइप के कौन से क्वेश्चन, असर्शन रीजनिंग है, आप लोगों के स्टेटमेंट बेस्ड है, है ना। ये आप लोगों के आजकल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और आप लोगों का क्या है बेटा, मैच the column है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप लोगों की जो नए क्वेश्चन है वो आप लोगों के 50 क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन पर चैप्टर में आप लोगों को दे रहा हूं मैजिक डीपीपीज में। आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है और सारी चीजें आप लोगों को वहीं पर ही मिल जाएंगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें, स्टार्ट करें बेटा, स्टार्ट करें, स्टार्ट करें, स्टार्ट करें, स्टार्ट करें। हाँ बेटा, आप सभी लोगों को भी महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हर हर महादेव बेटा, हर हर महादेव, है ना। आप लोग बेटा इतनी मेहनत करें, इतनी मेहनत करें कि यार आपका जो सपना है, है ना, वो ड्रीम कॉलेज जाने का, वो इसी साल पूरा होए और आप लोग जो वो व्हाइट कोट पहनने का सपना है आप सभी लोगों का पूरा हो, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें, स्टार्ट करें। प्रैक्टिस सेशन के बारे में सुन लीजिए, प्रैक्टिस सेशन के बारे में सुन लीजिए, है ना, पहले एक बार प्रैक्टिस सेशन के बारे में सुन लीजिए। मुझे पता है बहुत सारे बच्चे प्रैक्टिस सेशन के बारे में पूछ रहे हैं, उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ, उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए बेटा, उसके बारे में मैं आप लोगों को बिल्कुल बता देता हूँ। एक बार सुन लो मेरी बात, एक बार सुन लो, उसके बाद तो हमको पढ़ना ही है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे ये देखिए, मैं ना, मेरे पास है ना बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस आ रहे थे, बहुत सारे बच्चों के मेल्स आ रहे थे। आप लोगों को मतलब बच्चे बहुत ज्यादा डिमांड कर रहे थे कि सर एक दिन ऑफ दे दीजिए, एक दिन ऑफ दे दीजिए, ताकि हम जो रिवीजन कर पाए, जितना भी हम लोगों ने रफ्तार में पढ़ा है उसका हम लोग रिवीजन कर सकें। बहुत सारे बच्चे ये डिमांड कर रहे थे। तो बेटा जो कल का दिन है, है ना, जो कल का दिन है बेटा, वो जो सैटरडे है वो बेटा आप लोगों का ऑफ है। मैंने क्लासेस एक दिन शिफ्ट कर दी हैं, एक दिन शिफ्ट कर दी हैं, मतलब जो संडे की क्लास होनी थी, जो सैटरडे की क्लास होनी थी वो बेटा संडे हो जाएगी। तो जो कल है आपका सैटरडे है वो बेटा एक दिन मैंने शिफ्ट कर दिया है शेड्यूल को, एक दिन मैंने शिफ्ट कर दिया है शेड्यूल को, ठीक है। तो जो सैटरडे होना था वो बस आप लोगों का संडे होगा, बाकी सारी चीजें रेगुलरिटी के साथ रहेंगी, बाकी सारी चीजें रेगुलरिटी के साथ रहेंगी, ताकि आप लोगों को भी अच्छा खासा समय मिले रिविजन के लिए, ठीक है। और ये एक अपडेट, ये जो पहली अपडेट थी ये मैंने आप लोगों को बता दी, ठीक है। तो कल आप लोगों की कोई क्लास नहीं रहेगी, कल आप लोगों की कोई क्लास नहीं रहेगी, उसको मैं संडे के लिए शिफ्ट कर दिया हूं, ठीक है, संडे के लिए मैं शिफ्ट करवा दूंगा। एक और अपडेट बेटा आप लोग ले लीजिए, जो बेटा महा प्रैक्टिस सेशन आ रहा है, ठीक है, महा प्रैक्टिस सेशन आ रहा है, वो जो गोल्ड क्वेश्चन सीरीज थी, है ना, उसी को ही हम लोग बोल रहे हैं महा प्रैक्टिस सेशन। इसमें बेटा लगभग लगभग आप लोगों के चार पांच चैप्टर में कंबाइन करूंगा, चार से पांच चैप्टर बेटा कंबाइन करूंगा और स्टार्टिंग से करूंगा, ठीक है, है ना, स्टार्टिंग से करूंगा। मतलब जैसे सपोज करो मैंने mole concept, atomic structure, periodic table, chemical bonding, thermodynamics, ये पांच चैप्टर ले लीजिए, है ना। या फिर अगर चार चैप्टर लेने होंगे तो पहले चार ले लिए, mole, atomic, periodic, chemical bonding, ये चार चैप्टर ले लिए। तो चार से पांच चैप्टर आप लोगों के एक सेशन में आएंगे और उसको हम लोग अच्छी तरीके से क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। ये मैं किसकी चर्चा कर रहा हूं बेटा, क्वेश्चन प्रैक्टिस की कर रहा हूं। ये आप लोगों के नेक्स्ट वीक में आ जाएगा, ठीक है। ये हम लोग किसकी चर्चा कर रहे हैं बेटा, क्वेश्चन प्रैक्टिस की चर्चा कर रहे हैं। ये आप लोगों का नेक्स्ट वीक में ही, नेक्स्ट वीक में हम लोग कर लेंगे। तो बेटा आप लोगों को जो समय मिला है, जैसे कल आप लोगों का ऑफ है, है ना, कल आप लोगों का ऑफ है, तो ऑफ ऑफ का मतलब क्या है, आपकी क्लास नहीं लग रही है। ऑफ का मतलब क्या है, आपकी क्लास नहीं लग रही है। लेकिन बेटा ऐसा नहीं कि मस्ती कर रहे हैं, कुछ काम नहीं कर रहे हैं। ये दिया है आप लोगों को रिविजन के लिए, ये दिया है रिवीजन के लिए। या फिर किसी बच्चे का बैकलॉग है तो वो कवर करेगा, किसी बच्चे का बैकलॉग है तो वो कवर करेगा, ठीक है। तो अगर रिवीजन करना है रिवीजन करिए, किसी का बैकलॉग है तो बैकलॉग करिए, ठीक है। लेकिन ये जो चार चैप्टर हैं, स्टार्टिंग के चार चैप्टर, मैं आप लोगों को वापस से बोल दे रहा हूं, मैं आपको वापस से बोल दे रहा हूं, mole, atomic, periodic, chemical bonding, ये चार चैप्टर तो एटलीस्ट आप लोग रिवाइज करके चलिए। चार चैप्टर बेटा आप लोग एटलीस्ट रिवाइज करके चलिए। नेक्स्ट वीक आप लोगों का टेस्ट होने वाला है, नेक्स्ट वीक आप लोगों का मैं प्रैक्टिस सेशन लेने वाला हूं यूट्यूब पर ही, ठीक है। तो ये चार चैप्टर आप लोग रिवाइज करके रखेंगे, राइट।
राइट। एक बार मुझे थम्स अप दे दीजिए चैट सेक्शन में, एक बार मुझे थम्स अप दे दीजिए चैट सेक्शन में। बेटा नोट्स अपलोड हो गए हैं, नोट्स बेटा अपलोड हो गए हैं टेलीग्राम चैनल पे, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए, सारे नोट्स बेटा आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेंगे, ठीक है। सारे, सारी चीजें आपको टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेंगे। तो चार चैप्टर हम लोग रिवाइज करके चलेंगे, बताइए, चार चैप्टर बेटा रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है, चार चैप्टर रिवाइज कर लीजिएगा। अब आ जाओ बेटा, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं redox reaction. चलिए बेटा अब हम लोग स्टार्ट कर देते हैं बेटा redox reaction. चलिए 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 फटाफट से बेटा आग लगाइए चैट सेक्शन में, फटाक से बेटा सेशन को लाइक कर दीजिए, सेशन को लाइक कर दीजिए और स्पैम मत करिए, स्पैम मत करिए बेटा, स्पैम मत करिए, ठीक है, स्पैम मत करो, ठीक है, स्पैम ना करिए बेटा, जाके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए, सारे नोट्स वहां पे अवेलेबल है, सारे नोट्स वहां पे अवेलेबल है। स्टार्ट करें बेटा आज का सेशन, स्टार्ट करें, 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 स्टार्ट करें। आ जाओ जी, स्टार्ट करते हैं, आ जाओ, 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 स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। बहुत ज्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्योंकि अगर आप लोगों को इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पढ़ना है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री एक आप लोगों का हाई वेटेज का फिजिकल केमिस्ट्री का चैप्टर है, अगर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पढ़ना है तो बेटा redox reaction आना ही चाहिए, बेहद इंपॉर्टेंट है, बेहद इंपॉर्टेंट है। चलिए बेटा बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल, सबसे पहला सवाल ये आता है कि redox reaction होती क्या है। तो क्या होती है बेटा redox reaction? ऐसी रिएक्शन है जिसमें बेटा ऑक्सीडेशन और रिडक्शन साइमल्टेनियसली होता है, मतलब साथ साथ अगर ऑक्सीडेशन भी हो रहा है, साथ साथ अगर रिडक्शन भी हो रहा है, तो ऐसी रिएक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? redox reaction बोलते हैं। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो ऑक्सीडेशन क्या होता है, रिडक्शन क्या होता है, ये दिखा रखा है। तो ऑक्सीडेशन बेसिकली क्या है? Loss of electron. Reduction क्या है बेटा? गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, बिल्कुल ठीक है। ऑक्सीडेशन क्या है बेटा? Removal of hydrogen. Reduction क्या है बेटा? एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, बिल्कुल ठीक है। ऑक्सीडेशन क्या है बेटा? एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। और रिडक्शन क्या है? Removal of oxygen. ये तीन डेफिनेशन, जो पहली तीन डेफिनेशन है, ये आप लोगों ने बचपन में भी पढ़ी होंगी, बिल्कुल पढ़ी होंगी। लेकिन हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन सी है? हमारे लिए कौन सी इंपॉर्टेंट है सबसे ज्यादा? ये जो लास्ट में लिख रखा है, क्या लिख रखा है? ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन क्या होता है? जहां पे ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज करता है, वो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? ऑक्सीडेशन बोलते हैं। और बेटा रिडक्शन क्या होता है? जहां पे ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है? रिड्यूस होता है। ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है बेटा? कम होता है। तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं? Oxidation and reduction. Oxidation number बढ़ेगा तो ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन नंबर कम होगा तो रिडक्शन।
अब सवाल ये आता है कि सर ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है, ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है सर वो तो बताओ। तो यहाँ पे देखो ऑक्सीडेशन नंबर क्या है, ऑक्सीडेशन नंबर क्या है। ऑक्सीडेशन नंबर की अगर सीधी सीधी डेफिनेशन पूछें तो basically it is a charge present on atom when all its bonds are broken. मतलब एक इंडिविजुअल एटम पे कितना चार्ज प्रेजेंट है, इंडिविजुअल एटम पे कितना चार्ज प्रेजेंट है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन नंबर। अभी बताऊंगा। It is based on electronegativity. पूरा फंडा ऑक्सीडेशन नंबर का किस पे बेस्ड है बेटा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे बेस्ड है। पूरा फंडा बेटा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे बेस्ड है। सर इसका क्या मतलब, सर सर इसका क्या मतलब, यहाँ पे देखिए, जैसे सपोज करो मैं आप लोगों को एक एग्जांपल बताता हूं NH3 का, ठीक है, NH3 का मैं आप लोगों को एग्जांपल बताता हूं। तो यहाँ पे देखो, अगर सपोज करो आप लोगों को ऑक्सीडेशन नंबर फाइंड करना है तो आप लोग क्या करोगे, जैसे देखो यहाँ पे ये बॉन्ड है, हाँ जी सर बॉन्ड है, बॉन्ड का मतलब क्या है बेटा, दो इलेक्ट्रॉन है। बॉन्ड का मतलब क्या है बेटा, दो इलेक्ट्रॉन है, बिल्कुल सही है। आप ये बॉन्ड को क्या करोगे, तोड़ोगे। अब एक तरफ बेटा नाइट्रोजन है, एक तरफ बेटा हाइड्रोजन है। ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नाइट्रोजन की। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो हमें पता है क्या होती है और उसके हमने ट्रेंड भी पढ़े हैं, पीरियोडिक टेबल हमने पूरी पढ़ी है। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज्यादा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बेटा आपकी नाइट्रोजन की ज्यादा है। तो इस पे कितना चार्ज आएगा बेटा, माइनस वन। जिसकी भी बेटा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है उस पे क्या चार्ज आएगा, माइनस वन। जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है उस पे क्या चार्ज आएगा बेटा, प्लस वन, बिल्कुल ठीक है। अब सारे बॉन्ड तोड़ने, ऐसे नहीं कि एक बॉन्ड तोड़ के रह गए, नहीं, सारे बॉन्ड तोड़ने। अब देखो ये भी आप लोगों का क्या है, बॉन्ड है, ये भी आप लोगों का क्या है, बॉन्ड है। तो यहाँ पे ये वाला बॉन्ड भी टूटेगा, बिल्कुल बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ पे बेटा माइनस वन, यहाँ पे बेटा प्लस वन। यहाँ पे भी देखो क्या है बेटा, यहाँ पे भी बेटा आपके इलेक्ट्रॉन्स है, हाँ जी ये वाला भी बॉन्ड तोड़ेगा, यहाँ पे माइनस वन और यहाँ पे प्लस वन। अब अगर हम ध्यान से देखें तो इस नाइट्रोजन पे कितना चार्ज है, minus one, minus one, minus one. कितना चार्ज है बेटा, टोटल चार्ज आप लोगों को बताना है, तो it is what, minus three. तो नाइट्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हो गई बेटा, माइनस थ्री हो गई। हाँ, हाइड्रोजन पे कितना है, प्लस वन, तो इस वाले पे प्लस वन है, इस पे प्लस वन है, इस पे प्लस वन है, बिल्कुल सही है। तो पूरा फंडा किस पे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज्यादा थी, नाइट्रोजन की ज्यादा थी, तो उस पे क्या चार्ज आया, माइनस वन। क्या चार्ज आया, माइनस वन। क्या चार्ज आया, माइनस वन। ठीक है सर, ये चीज हमें समझ में आई है, ये चीज हमें समझ में आई है। अब देखिए, अब एक एक करके हम लोग ऑक्सीडेशन नंबर समझते हैं बहुत सारे एलिमेंट्स का। सबसे पहले किसका समझते हैं हम लोग, हाइड्रोजन का समझते हैं। तो हाइड्रोजन का बेटा जो ऑक्सीडेशन नंबर आता है वो क्या-क्या हो सकता है, तीन ही चीजें हो सकती है, तीन ही चीजें हो सकती है। क्या हो सकती है, या तो बेटा इसका माइनस वन होगा, अच्छा, या इसका बेटा जीरो होगा, अच्छा, या इसका बेटा प्लस वन होगा। सर कैसे, सर कैसे, जैसे सपोज करो आप लोगों ने क्या करा, जो आपका हाइड्रोजन है उसको लगा दिया बेटा आप लोगों ने नॉन मेटल्स के साथ। किसके साथ लगा दिया? नॉन मेटल्स के साथ। मतलब सर एग्जांपल लेके बताओ तो और समझ में आएगा। आपने क्या करा, जैसे हाइड्रोजन और फ्लोरीन कर दिया, बिल्कुल ठीक है। अब जरा बॉन्ड तोड़ना, अगर आप लोगों को ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, अगर आपको ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है तो आप क्या करोगे बेटा, बॉन्ड तोड़ोगे। और जैसे ही आप लोगों ने बॉन्ड तोड़ा तो यहाँ बेटा माइनस वन, यहाँ बेटा प्लस वन, तो यहाँ पे देखो हाइड्रोजन पे कितना आ रहा है, प्लस वन आ रहा है। हाइड्रोजन पे कितना आ रहा है बेटा, प्लस वन आ रहा है। एक सेकंड, एक सेकंड, इसको प्लस कर दो यार, ये मैंने प्लस वाला एग्जाम्पल ले लिया, इसको प्लस कर देंगे बेटा, इसको प्लस कर देते हैं और लास्ट वाले को क्या कर देते हैं, माइनस वन कर देते हैं। एंड में मैं आपको बता दूंगा माइनस वन के एग्जाम्पल, बिल्कुल ठीक। तो अगर आप लोग नॉन मेटल्स के साथ लगाते हो, अगर हाइड्रोजन को नॉन मेटल्स के साथ कंबाइन करते हो तो उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आती है, प्लस वन आती है। जैसे बेटा अभी अभी हमने एक और एग्जाम्पल देखा था, किसका देखा था, अमोनिया का देखा था। अभी अभी हमने किसका एग्जाम्पल देखा था, अमोनिया का एग्जाम्पल देखा था। तो जब इसमें आपने बॉन्ड तोड़े थे तो यहाँ पे बेटा प्लस वन था, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे बेटा प्लस वन, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे बेटा प्लस वन, यहाँ पे माइनस वन। तो देखो हाइड्रोजन पे कितना आ रहा है, प्लस वन, हाइड्रोजन पे कितना आ रहा है, प्लस वन, हाइड्रोजन पे कितना आ रहा है बेटा, प्लस वन। तो जब भी आप हाइड्रोजन को एक नॉन मेटल से लगाओगे तो उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आएगी, प्लस वन आएगी। अच्छा, दूसरा केस क्या हो सकता है, दूसरा केस ये हो सकता है कि जब आपने हाइड्रोजन को खुद ही के साथ बेड़ दिया, बिल्कुल सही है, H2 की बात कर रहा हूं, H2 की बात कर रहा हूं। अब यहां पे आप ध्यान से देखो तो यहां पे तो बेटा दोनों की जो पावर है वो सेम है, ये भी आपका हाइड्रोजन है, ये भी आपका हाइड्रोजन है, दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, बराबर है। तो जब आप इधर बॉन्ड तोड़ोगे तो कोई चार्ज डेवलप होगा क्या? बाबा रे बाबा नहीं होगा। क्यों होगा भाई? चार्ज डेवलप कब होता है? जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होता है। तो यहां तो बेटा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस है ही नहीं, दोनों क्या है बेटा, दोनों सेम है बेटा, दोनों के दोनों की पावर क्या है बेटा, सेम है। तो यहां पे बेटा जीरो, यहां पे बेटा जीरो, तो क्या रहेगा बेटा, आपका ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा जीरो। ठीक है सर। अच्छा, माइनस वन सर किसके साथ होता है? माइनस वन भी होता है, किसके साथ होता है बेटा? मेटल्स के साथ होता है। सर कैसे? जैसे बेटा सपोज करो आपने ले लिया NaH, आपने क्या ले लिया, NaH। अब देखो इसे हम लोग कैसे करेंगे, सोडियम कैसे एग्जिस्ट करता है मुझे बताओ जरा चैट सेक्शन में। क्या सोडियम आपका एग्जिस्ट करता है, सोडियम आपका एग्जिस्ट करता है प्लस वन में? हाँ जी सर। हाइड्राइड, अब देखो मेरी बात सुनना, ध्यान से समझना, ध्यान से समझना। अगर इस पे मैं आपको चार्ज पूछूं, सुनना ध्यान से, इस पे अगर इस मॉलिक्यूल पे मैं आपसे चार्ज पूछूं तो क्या ओवरऑल चार्ज जीरो है? क्या ओवरऑल चार्ज जीरो है? हाँ जी सर, ओवरऑल चार्ज तो जीरो है। तो अगर आपका सोडियम प्लस वन में करता है तो हाइड्रोजन को बेटा माइनस वन में ही करना पड़ेगा, बिल्कुल सही बात है। तो जब भी आप हाइड्रोजन को मेटल्स के साथ बॉन्ड बनाओगे तो माइनस वन इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी। जैसे बेटा एक और एग्जांपल लें तो सी ए एच टू, जैसे बेटा सी ए एच टू, तो यहाँ पे कैल्शियम है, हाँ कैल्शियम कैसे एग्जिस्ट करता है? इसकी वैलेंसी होती है दो, तो प्लस टू में एग्जिस्ट करता है। अब यहाँ पे देखो हाइड, ये जो हाइड्रोजन है कैसे एग्जिस्ट करेगा? माइनस वन में ही करेगा। ऐसे कितने हाइड्राइड हैं? दो हैं, तो total negative charge is minus two which is balanced by total positive charge. ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक हाइड्रोजन तो माइनस वन में ही एग्जिस्ट करेगा, माइनस टू में वो कभी भी नहीं कर सकता है। तो ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आई बेटा? माइनस वन आई। आई बात समझ में? बिल्कुल आई। आई बात समझ में? बिल्कुल आई। अब यहाँ पे देखो इसी बात पे बेटा फ्लोरीन, फ्लोरीन कौन है बेटा? फ्लोरीन है बादशाह, बादशाह ओ बादशाह, बादशाह ए बादशाह, फ्लोरीन है बेटा बादशाह। क्यों? क्योंकि it is the most electronegative atom. सही बात है, ये क्या है? सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव ये होता है। तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा माइनस वन होती है। इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है बेटा? हमेशा माइनस वन होती है। कैसे? कैसे लगा लो यार किसी के साथ भी, जैसे हाइड्रोजन के साथ लगा दिया, हाइड्रोजन के साथ लगा दिया, तो बेटा फ्लोरीन कौन है बेटा? बादशाह। फ्लोरीन बादशाह है, तो बेटा ये माइनस वन, ये प्लस वन। देखो जरा, देखो जरा माइनस वन में आ गया, फ्लोरीन के क्या आ गया? माइनस वन में। अगर बेटा दो दो बादशाह आ जाएंगे फिर बेटा गड़बड़ की बात है, फिर बेटा गड़बड़ की बात है। सपोज करो दोनों जगह कौन है बेटा? बादशाह है, दोनों जगह इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है? सेम है। क्यों? क्योंकि सेम एटम्स है। अब जब आप लोग बॉन्ड तोड़ोगे तो टी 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 कुछ नहीं होगा बेटा, ठेंगा मिलेगा, ठेंगा मिलेगा बेटा, चार्ज नहीं मिलेगा, ठेंगा मिलेगा। क्यों? क्योंकि दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है। तो बेटा यहां पे भी जीरो, तो यहां पे भी जीरो। सही है सर, सही है सर। अब यहां देख जरा, अब यहां देख ऑक्सीजन को देख। अब ऑक्सीजन क्या है? ऑक्सीजन क्या है? ऑक्सीजन में हम लोग ये बोल रहे हैं कि मेजॉरिटी टाइम, देखिए जरा, majority of times minus two oxidation state होती है, है ना, ठीक है। मेजॉरिटी टाइम इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है? माइनस टू। किसकी? ऑक्सीजन की। लेकिन एक्सेप्ट, यहां पे क्या आएगा बेटा? बट। कोटा फैक्ट्री देखिए, कोटा फैक्ट्री में वो जो डायलॉग है ना बेटा केमिस्ट्री को लेके, हाँ, उसमें एक लाइन है कि ऑक्सीजन की भी ऑक्सीडेशन स्टेट सेम नहीं है, है ना। भाई साहब इतना परेशान हो जाता है, क्यों? क्योंकि ढंग से पढ़ाई नहीं करी, ढंग से पढ़ाई नहीं करी और वो मोनोलॉग छाप दिया, है ना। पढ़ते हैं नहीं, पढ़ते हैं नहीं और कसूर देते हैं सब्जेक्ट को। किसी सब्जेक्ट ऐसा है, ऐसा वैसा सब्जेक्ट नहीं है, बड़ा प्यारा सब्जेक्ट है, बड़ा प्यारा सब्जेक्ट है, सिलेक्शन दिलाने वाला सब्जेक्ट है। तो यहाँ पे आओ, यहाँ पे आओ। अब ऑक्सीजन की मेजॉरिटी केसेस में तो क्या होगी? माइनस टू होगी, बिल्कुल सही है। लेकिन कुछ ऐसे केसेस हैं जिसमें दूसरी भी होगी। तो इसमें मोनोलॉग बनाने वाली क्या बात थी भाई? यहाँ पे देखो बेटा, यहाँ पे देखो, जैसे सपोज करो आप लोगों का है ओ एफ टू, जैसे सपोज करो ओ एफ टू, तो यहाँ पे देख फंडा समझ यार, फंडा समझ, मोनोलॉग बना देता है यार, यहाँ देख फंडा समझ। तो यहाँ पे देखो ओ एफ टू, तो यहाँ पे ऑक्सीजन, हाँ यहाँ पे बेटा फ्लोरीन, यहाँ पे बेटा फ्लोरीन, बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे देखो यार, अब यहाँ पे देखो किसके साथ बॉन्ड बना रहा है, फ्लोरीन के साथ बॉन्ड बना रहा है ऑक्सीजन। अब जरा बॉन्ड तोड़ो बेटा, जैसे ही बॉन्ड तोड़ोगे, अब बेटा चच्चा जी कौन है दोनों में, बेटा चच्चा जी कौन है ऑक्सीजन और फ्लोरीन में, चच्चा जी कौन है बेटा, फ्लोरीन है। Fluorine is more electronegative, fluorine is more electronegative, तो फ्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो बेटा फ्लोरीन पे माइनस वन, ऑक्सीजन पे प्लस वन आएगा ही आएगा। चच्चा जी से पंगा ले लिया तुमने, बॉन्डिंग करी तो किसके साथ करी, चच्चा जी के साथ करी, चच्चा जी के साथ करी, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे बेटा हम लोगों ने क्या करा, बॉन्ड तोड़ा। अब सामने कौन है बेटा, चच्चा जी, तो इसकी चच्चा जी पे बेटा चार्ज आएगा माइनस वन, ऑक्सीजन पे आएगा प्लस वन। अब देखो टोटल चार्ज कितना है, यहाँ पे प्लस वन, यहाँ पे प्लस टू, तो कितना आ गया बेटा टोटल चार्ज, प्लस टू आ गया, बिल्कुल सही है। तो प्लस टू हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। जैसे बेटा, जैसे बेटा अब देखो, जैसे बेटा देखो ओ टू एफ टू, जैसे देखो ओ टू एफ टू, तो यहां देखो फ्लोरीन, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन। अब यहां देखो जरा, अब यहां देखो, क्या यार तुमने बॉन्डिंग कर ली खिलाड़ी के साथ हैं और रो रहे हो, मोनोलॉग बना रहे हो। आपने बेटा बॉन्डिंग कर ली किसके साथ, खिलाड़ी के साथ। अब बॉन्ड तोड़, जैसे ही बॉन्ड तोड़ेगा तो यहाँ माइनस वन, यहाँ प्लस वन, बिल्कुल सही है। अब यहाँ देख, यहाँ भी ऑक्सीजन, यहाँ भी ऑक्सीजन, तो इस वाले बॉन्ड तोड़ने पे तो कोई भी चार्ज डेवलप नहीं होगा, दोनों तरफ क्या है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन। ये वाला बॉन्ड तोड़ो, जैसे ही आप इसका बॉन्ड तोड़ोगे तो यहाँ माइनस वन, यहाँ प्लस वन। अब देख ऑक्सीजन पे क्या चार्ज है, अब देख ऑक्सीजन पे क्या चार्ज है, प्लस वन। हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। मेजॉरिटी केसेस में देख यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, मेजॉरिटी टाइम मतलब निन्यानवे प्रतिशत बेटा माइनस टू ही रहेगा, लेकिन उस एक प्रतिशत को भी हमको पढ़ना पड़ेगा ना बेटा, एक प्रतिशत को भी हमने हमको पढ़ना पड़ेगा ना, बिल्कुल पढ़ना पड़ेगा। अब यहाँ देखो, और देखो बेटा, और देखो बेटा, और देखो, जैसे और मैं बात करूं आप लोगों के, जैसे आपके क्या होते हैं, पर ऑक्साइड होते हैं। ये भी मैंने जो लिखा ना बेटा, यहाँ पे ये भी मैंने जो लिखा, ये आपका परऑक्साइड ही था, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ परऑक्साइड होते क्या है। परऑक्साइड ये होते हैं जहां पे बेटा आपका ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड ऑक्सीजन होता है, ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड ऑक्सीजन होता है तो क्या होता है बेटा, पर ऑक्साइड होता है। जैसे इसका सबसे फेमस एग्जांपल है बेटा आपका एच टू ओ टू। आप क्या करो बेटा, स्ट्रक्चर बनाओ, आप क्या करो बेटा, स्ट्रक्चर बनाओ। तो यहां पे देखो बेटा एच, यहां पे देखो बेटा ओ। सर आप कौन सा ऐप यूज करते हो टीचिंग के लिए? क्यों बेटा, क्या करोगे जान के बेटा, क्या करोगे बेटा जान के, टीचर बनना है, हम्म, उसके लिए बेटा सब्जेक्ट आना पड़ेगा, उसके लिए ये पढ़ना पड़ेगा, है ना। चलो यार, I am glad मैं किसी को मोटिवेट कर पा रहा हूं टीचिंग फील्ड के लिए, है ना। लेकिन बेटा उसके लिए सब्जेक्ट सीखना पड़ेगा।
आ जाओ आ जाओ यहाँ बॉन्ड तोड़ो बेटा, बॉन्ड तोड़ो। यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे ऑक्सीजन। अब चच्चा जी कौन है? ऑक्सीजन। भाई oxygen is more electronegative than hydrogen, तो इस पे क्या चार्ज आएगा? इस पे चार्ज आएगा बेटा माइनस वन। इस पे क्या चार्ज आएगा बेटा? प्लस वन, बिल्कुल सही। अब ये वाला बॉन्ड तोड़ो, अब तो बेटा दोनों तरफ ऑक्सीजन, दोनों तरफ ऑक्सीजन बेटा, तो यहाँ पे कोई भी चार्ज डेवलप नहीं होगा। अब ये वाला बॉन्ड तोड़ो, जैसे ही आप बॉन्ड तोड़ोगे तो हाइड्रोजन पे प्लस वन, ऑक्सीजन पे माइनस वन। तो यहाँ पे देख अब चार्ज क्या आ गया, अब ऑक्सीजन पे क्या चार्ज आ गया? माइनस वन। क्या चार्ज आ गया? माइनस वन। तो ऐसे रटना नहीं है हमें किसी भी चीज को, हमें किसी भी चीज को रटना नहीं है। अगर हमारे पास स्ट्रक्चर है तो हम लोग क्या करेंगे बेटा? काटेंगे। सर क्या काटेंगे? सर बॉन्ड काटेंगे बेटा, बॉन्ड काटेंगे। आहा हा हा, कभी तो हम भी काटे हैं। सुपर ऑक्साइड, सुपर ऑक्साइड क्या होते हैं? जैसे देखो जो आपके पर ऑक्साइड होते हैं ना बेटा, जो आपके पर ऑक्साइड होते हैं, पर ऑक्साइड पता है क्या होते हैं? पर ऑक्साइड होते हैं आपके O two two minus. Per oxide पता है बेटा आपके पास क्या होता है? पर ऑक्साइड पता है आपके पास क्या होता है? O two two minus होता है। ऐसे ही बेटा सुपर ऑक्साइड होता है। सुपर ऑक्साइड क्या होता है? सुपर ऑक्साइड होता है O two minus. क्या होता है बेटा? O two minus. अब अगर इसमें कोई आपसे पूछे कि यार ऑक्सीजन पे क्या चार्ज है, ऑक्सीजन पे क्या चार्ज है, तो मुझे ये बता क्या दो ऑक्सीजन है? ये बताओ क्या दो ऑक्सीजन है? हाँ, दो ऑक्सीजन पे माइनस वन चार्ज। तो यहाँ पे देखो अगर दो ऑक्सीजन पे माइनस वन चार्ज है तो एक ऑक्सीजन पे क्या चार्ज होगा? Minus one by two, minus by two. तो सुपर ऑक्साइड्स में ऑक्सीजन पे कितना चार्ज होता है? Minus one by two. तो बेटा पहले तो पेट में यह बात हजम करिए कि फ्रैक्शनल ऑक्सीडेशन स्टेट भी आ सकती है, बिल्कुल आ सकती है। क्या पेट में यह बात हजम हुई? क्या इसके बाद हम लोग डकार मार रहे हैं? बताइए। Fractional oxidation state is possible, it is possible. ठीक है सर, ये चीज हमें समझ में आई, ये चीज हमें समझ में आई। अब आ जाओ, अब बेटा क्या हुआ था, अब अब किसी को ढूँढने निकलते, किसको ढूंढना है अपन को? एक्स को ढूंढना है। अपन को किसको ढूंढना है बेटा? एक्स को ढूंढना है। किसकी एक्स है बेटा? तुम्हारी, तुम्हारे एक्स को बेटा अपन लोगों को क्या करना है? ढूंढना है। तो यहाँ पे देखो अब किस तरीके से अपन ढूंढेंगे। एक्स को ढूंढो बेटा, एक्स को ढूंढो, मतलब ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है किसकी? यहाँ पे देखो सल्फर की निकालनी है, जो भी ये हाईलाइट कर रखा है इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है। किसकी निकालनी है? इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है। तो यहाँ पे समझिए कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो बेटा मिसमैच हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं बेटा, ठीक कर देंगे। थ्री टू वन, बेटा ये लीजिए बेटा, सही हो गया है। ऑलराइट, हम्म हम्म ऑलराइट, सही हो गया है। अब आइए बेटा एक्स को ढूंढते हैं, बेटा एक्स को ढूंढते हैं। तो यहाँ पे देखो जो सल्फर है, यहाँ पे देखिए बेटा जो आपका सल्फर है इसकी हमको ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है, इसकी हमको ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है, ठीक है। देखो यहाँ पे हाइड्रोजन है, कितने हैं, दो। हाइड्रोजन बेटा मेजॉरिटी टाइम प्लस वन में एग्जिस्ट करेगा, तो टू इंटू प्लस वन, बिल्कुल ठीक है। सल्फर बेटा एक्स है तो एक्स मान लिया, इस एक्स को ही तो ढूंढना है, हाँ। अब ऑक्सीजन कितने हैं, चार। बेटा ऑक्सीजन मेजॉरिटी टाइम माइनस टू में एग्जिस्ट करेगा, मेजॉरिटी टाइम माइनस टू में एग्जिस्ट करेगा। अब ये मुझे बताइए क्या ओवरऑल चार्ज जीरो है, क्या ओवरऑल चार्ज जीरो है, तो इक्वल्स टू जीरो, तो एक्स कितना आ गया बेटा, प्लस सिक्स। ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ गई बेटा, प्लस सिक्स आ गई, बिल्कुल ठीक है। अब यहां देख, यहाँ पे अपन को फॉस्फोरस का ढूंढना है, बताना जरा चैट सेक्शन में क्या रहेगा, बताना जरा चैट सेक्शन में कितने हाइड्रोजन है, तीन। हाइड्रोजन मेजॉरिटी टाइम प्लस वन में करेगा, plus one. Phosphorus X, oxygen चार, ऑक्सीजन माइनस टू में इज जीरो, एक्स कितना आ गया, प्लस फाइव। एक्स कितना आ गया, प्लस फाइव, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है। अब यहाँ देखो एस ओ टू, यहाँ देखो एस ओ टू, तो यहाँ पे सल्फर की बात कर रहे हैं हम लोग, सल्फर का निकाल रहे हैं, तो एक्स मान लो, ऑक्सीजन किसमें, माइनस टू में, मेजॉरिटी टाइम माइनस टू में, तो two into minus two is what zero, तो एक्स कितना आएगा, प्लस फोर। एक्स कितना आएगा, प्लस फोर, बिल्कुल ठीक है। और देख बेटा, और देख यहां देख, नाइट्रोजन की बताओ जरा, नाइट्रोजन की, तो जिसका भी बोला है उसको एक्स मान लो, कितने ऑक्सीजन है, दो, तो two into minus two equals to total charge. अब देख पूरे मॉलिक्यूल पे चार्ज कितना है, माइनस वन, तो राइट साइड में लिखो जो चार्ज है, जो चार्ज है, तो यहां एक्स कितना आ रहा है, यहां पे एक्स आ गया आपका प्लस थ्री, कितना आ गया, प्लस थ्री। अब यहां पे देखो बेटा N O three minus, nitrogen का निकालना है, अगेन क्या मान लो, एक्स मान लो, एक्स मान लिया। ऑक्सीजन कितने हैं, तीन, तो three into minus two equals to total charge, total charge is minus one, तो एक्स कितना आ गया बेटा, प्लस फाइव। चल जाएगा, बिल्कुल चल जाएगा, बिल्कुल चल जाएगा। अब यहां देख, यहां देख, सबसे पहले तो देखो इस आयन को हम लोग बोलते क्या हैं, इस आयन को बेटा हम लोग प्यार से क्या बोलते हैं, इस आयन को प्यार से हम लोग बोलते हैं ऑक्सलेट, ऑक्सलेट आयन है। क्या है बेटा, ऑक्सलेट आयन। तो यहां पे अगर मैं कार्बन की बात करूं तो देखो कितने कार्बन है, बताइए कितने कार्बन है सर, दो कार्बन है, दो दो एक्स ले लो बेटा, दो दो एक्स ले लो सर, क्या दिक्कत है बेटा, है ना, तुम्हारी तो बेटा चार पांच तो होंगी, है ना। तो यहाँ पे बेटा दो दो एक्स हमने ले लिया, बिल्कुल सही है। यहाँ पे बेटा ऑक्सीजन है, कितने हैं, चार, तो फोर इंटू माइनस टू कर दिया, हाँ, equals to total charge. Total charge देखो जो है माइनस टू है तो माइनस टू ले लिया, माइनस टू है तो माइनस टू ले लिया, ठीक है। तो यहां से बेटा एक्स कितना आया, यहां से बेटा आपका एक्स आ गया प्लस थ्री, यहां से बेटा एक्स आ गया बेटा प्लस थ्री, बिल्कुल ठीक है।
बिल्कुल ठीक है। ये चीजें समझ में आई? आई सर, आई सर। अब ये देखो, यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे देखो थोड़े से कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, ये आपके कोऑर्डिनेशन कंपाउंड होते हैं, पढ़ेंगे बेटा हम लोग, पढ़ेंगे, टेंशन की बात नहीं है बेटा। अब यहाँ पे देखो आयरन का निकालना है हमको, कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे? पोटेशियम किसमें एग्जिस्ट करता है? प्लस वन में, ग्रुप वन का है, ग्रुप वन का है, तो फोर इंटू प्लस वन। यहाँ पे बेटा आयरन है, आयरन को क्या मान ले? एक्स मान ले। साइनाइड कैसे एग्जिस्ट करता है? सी एन माइनस। कैसे एग्जिस्ट करता है? C N minus. तो एक साइनाइड पे एक माइनस वन, तो छह साइनाइड पे छह माइनस वन, छह माइनस वन, तो six into minus one equal to zero. अब ये जीरो क्यों आया? क्योंकि भाई साहब ओवरऑल चार्ज तो जीरो है, ओवरऑल चार्ज तो जीरो है, तो यहाँ पे बेटा एक्स कितना आ गया, एक्स कितना आ गया? प्लस टू। सही है, सही है। ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ गई? प्लस टू, बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ। अब अपन लोग यहाँ पे क्या करते हैं, कॉपर की फाइंड करते हैं। जिसकी भी बेटा फाइंड करनी है एक्स मान लो, जिसकी फाइंड करनी है एक्स मान लो। सर एक्स मान लिया, ठीक है। अब यहाँ देख, यहाँ कौन है? अमोनिया। NH3 overall क्या होता है बेटा? न्यूट्रल। NH3 overall बेटा क्या होता है? न्यूट्रल होता है, सत्यवचन। तो न्यूट्रल है तो यहाँ पे क्या आएगा? Four into zero, four into zero. क्यों? क्योंकि अमोनिया कोई भी चार्ज नहीं दे रहा, तभी मैंने जीरो लिखा है, जीरो लिखा है। इक्वल्स टू टोटल चार्ज। यहाँ पे देखिए टोटल चार्ज कितना है? प्लस टू। यहाँ पे देखो टोटल चार्ज कितना है? प्लस टू। तो एक्स कितना आ गया? प्लस टू। एक्स कितना आ गया? प्लस टू। बिल्कुल सही सर, बिल्कुल सही सर। यहाँ पे देखो बेटा, यहाँ पे देखो ये कौन है बेटा, ये कौन है? This is your brown ring complex. याद रखना बेटा, बहुत बार पढ़ाता हूं मैं आपको, आप बेटा बहुत बार भूल जाते हो। ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स है ये, है ना। ये एक टेस्ट होता है, it is a test for nitrates. Brown colour की रिंग बनती है बेटा, ब्राउन कलर की रिंग बनती है, पी ब्लॉक में एग्जैक्टली पढ़ेंगे, लेकिन अभी आप लोग इस दर आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट देखिए और उसको याद रखना। आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट देखिए और उसको याद रखना। क्या मान ले बेटा? एक्स मान लो। हाँ, अब क्या है बेटा? पाँच पानी है, पानी ओवरऑल क्या होता है? न्यूट्रल। पानी ओवरऑल क्या होता है? न्यूट्रल। तो फाइव इंटू क्या कर दो? जीरो कर दो। और यहाँ पे ये जो NO है ये एक लिगेंड है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में मैं आपको पढ़ाऊँगा, इसका नाम होता है नाइट्रोसोनियम। इसका नाम होता है बेटा नाइट्रोसोनियम, है ना। सोनियो नहीं है बेटा, सोनिया वो नहीं है बेटा, है ना। नाइट्रोसोनियम कैसे एग्जिस्ट करता है बेटा? NO plus, मतलब इस पे एक पॉजिटिव चार्ज होता है, तो यहाँ से आपका प्लस वन आता है equals to total charge. Total charge कितना है बेटा? प्लस टू, ठीक है। तो यहाँ पे x कितना आता है? प्लस वन, मतलब आयरन किसमें एग्जिस्ट कर रहा है? आयरन किसमें एग्जिस्ट कर रहा है बेटा? प्लस वन में। आयरन किसमें एग्जिस्ट कर रहा है? प्लस वन में।
तेरे बिना मेरे शाम नहीं ढलती, तेरे बिना मेरे शाम नहीं ढलती सोनिए, है ना बेटा। क्या क्या दौर था बेटा वो भी, है क्या दौर था बेटा वो भी, हम्म? हम्म? क्या दौर था बेटा वो भी, है ना। कोऑर्डिनेट बॉन्ड, अब आइए बेटा कोऑर्डिनेट बॉन्ड का क्या कहानी है, है ना। कोऑर्डिनेट बॉन्ड की बेटा क्या कहानी है। नाक से गाते थे ऐसे भाई साहब, माइक भी ऐसे पकड़ते थे ऐसे ऐसे की तो ऐसे का तो ट्रेंड ही हटा दिया था। हमें तो लगता था ये गलत, ये गलत तरीका है, हमें लगता था ऐसे माइक पकड़ना गलत होता है, माइक तो ऐसे ही पकड़ा जाता है। ये ट्रेंड ले आए थे बेटा भाई साहब, मजाक नहीं थे, सेंसेशन थे बेटा एक टाइम पे, तुम्हें तुमने वो जमाने नहीं देखे, है ना। सेंसेशन था भाई, सेंसेशन। यहाँ पे आओ बेटा कोऑर्डिनेट बॉन्ड पे, इसी बात पे बेटा आओ कोऑर्डिनेट बॉन्ड पे, है ना। यहाँ पे देखो अब कोऑर्डिनेट बॉन्ड में क्या है, दो केसेस है, ठीक है। कोऑर्डिनेट बॉन्ड में क्या है बेटा, दो केसेस है। सर कौन कौन से केसेस हैं? देखो कोऑर्डिनेट बॉन्ड में हमें पता है एक डोनर एटम होता है और एक एक्सेप्टर एटम होता है, ठीक है। हमें पता है ना बेटा ये चीज, तो एक डोनर एटम होता है और एक बेटा एक्सेप्टर एटम होता है। तो यहाँ देखो जैसे ये आपका कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, तो यहाँ पे जो आपका नाइट्रोजन है, यहाँ पे बेटा जो आपका नाइट्रोजन है ये है बेटा आपका डोनर एटम, ठीक है। हाँ, ये है बेटा आपका एक्सेप्टर एटम, ठीक है, ये है बेटा आपका एक्सेप्टर एटम। तो एक बेटा, बेटा देखो मेरे को है ना स्टार्ट मत करो, एक तेरह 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 सुरूर कोई नहीं लिखेगा चैट सेक्शन में, ठीक है, है ना, ये तेरह तेरह सुरूर कोई नहीं लिखेगा चैट सेक्शन में, ठीक है, वरना बेटा आपकी कशिश गाने लग जाएंगे हम, है ना। यहाँ पे आ जाओ बेटा, है ना, देखो मस्ती नहीं बेटा, मस्ती नहीं है ना, उस दौर में मेरे को लेके नहीं जाना है, अपन को चैप्टर फिनिश करना है आज, ठीक है। ये बेटा डोनर एटम है बेटा, ये बेटा आपका क्या है, एक्सेप्टर एटम है। तो यहाँ पे देखो बेटा केस क्या है, यहाँ पे देखिए बेटा केस क्या है, केस है बेटा एक्सेप्टर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। आपका ऑक्सीडेशन नंबर किस पे बेस्ड होता है, ऑक्सीडेशन नंबर बेस्ड होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे। तो अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एक्सेप्टर की कम है और डोनर की ज्यादा है, यहाँ पे देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एक्सेप्टर एटम की कम है और डोनर एटम की ज्यादा है, तो कुछ नहीं कुछ नहीं, आपको क्या करना है, इग्नोर कोऑर्डिनेट बॉन्ड। आपको क्या करना है बेटा, इग्नोर कोऑर्डिनेट बॉन्ड। इस कोऑर्डिनेट बॉन्ड को बेटा आपको सीधा सीधा इग्नोर कर देना है। जैसे बेटा उन्होंने आपका मैसेज इग्नोर कर रखा है, आपको इग्नोर कर रखा है, आज बेटा आपके पास भी एक मौका है किसी को इग्नोर करने का। कोऑर्डिनेट बॉन्ड बेटा कर देना इग्नोर। ऐसे इग्नोर करना कि वो एग्जिस्ट ही नहीं करता, ऐसे इग्नोर करना वो एग्जिस्ट ही नहीं करता। यहाँ पे देखो क्या यहाँ पे ये डोनर है, हाँ, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, नाइट्रोजन की ज्यादा होती है कार्बन से, बिल्कुल सही है, इग्नोर कर दो, इग्नोर कर दो। अब यहाँ पे देखो बॉन्ड तोड़े, अब यहाँ पे देखो बॉन्ड तोड़े, इधर बॉन्ड तोड़ा, ये बॉन्ड तोड़ा, हाँ, यहाँ पे बेटा माइनस वन, यहाँ पे बेटा प्लस वन, बिल्कुल सही है, हाइड्रोजन है। अब कोऑर्डिनेट को देखो ही मत, कोऑर्डिनेट को देखो ही मत। उसके अलावा दो बॉन्ड हैं, यहाँ देखो दो बॉन्ड हैं, हाँ, तो यहाँ पे ये दोनों बॉन्ड तोड़ दो, बस ये दोनों बॉन्ड तोड़ दो। अब दोनों बॉन्ड अगर तोड़ रहे हो तो कार्बन पे, कार्बन पे प्लस टू, तो नाइट्रोजन पे माइनस टू। अब देखो नाइट्रोजन पे कितना चार्ज आ गया, नाइट्रोजन पे माइनस वन और माइनस टू, कितना आ गया टोटल माइनस थ्री। कितना आ गया बेटा माइनस थ्री। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। इग्नोर कर दो, इसको देखना ही नहीं है बेटा, इस ये जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड है इसको बेटा देखना ही नहीं है। सही है, सही है, ये केस तो हमें समझ में आ गया, ये केस तो हमें समझ में आ गया। अब दूसरा क्या केस है सर, दूसरा क्या केस है, दूसरा केस ये हो सकता है कि एक्सेप्टर एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है और डोनर की कम है, डोनर की कम है। जैसे इस वाले केस में, जैसे देखो इस वाले केस में देखो आपकी जो नॉर्मल कोवेलेंट बॉन्ड है इनको तो नॉर्मल तरीके से ही तोड़ो। कैसे, जैसे ही आप बॉन्ड तोड़ोगे, दो बॉन्ड तोड़े हैं आपने, तो ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो यहां बेटा माइनस टू, यहां बेटा प्लस टू, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं ना, ये तो आपके नॉर्मल बॉन्ड है। यहां पे मैं सिखा रहा हूं आपको कि यहां पे क्या दिमाग लगाना है। अब ये देख, ये डोनर है, nitrogen is what donor, oxygen is what acceptor, oxygen is what acceptor. अब देखो यहाँ पे केस क्या है, यहाँ पे देखो केस क्या है, जहां पे एक्सेप्टर की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है डोनर से, मतलब इसकी ज्यादा है, और सही भी बात है, ऑक्सीजन की ज्यादा होती है नाइट्रोजन से। तो कुछ नहीं, कुछ नहीं, यहाँ पे क्या करा करो, जो भी आपका डोनर एटम है, जो भी आपका डोनर एटम है उस पे चार्ज आएगा बेटा प्लस टू, जो भी आपका एक्सेप्टर एटम है उस पे चार्ज आएगा बेटा माइनस टू, माइनस टू। तो यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, ये वाला बॉन्ड तोड़ो बेटा, ये वाला बॉन्ड तोड़ो, ये वाला बॉन्ड तोड़ो, तो एक्सेप्टर है तो इस पे जाएगा माइनस टू, डोनर है बेटा तो इस पे जाएगा प्लस टू। अब देख लो देरा, सीधा सीधा देख लो, अब नाइट्रोजन पे चार्ज कितना है, नाइट्रोजन पे यहाँ पे प्लस टू, यहाँ पे प्लस फोर, सॉरी यहाँ पे प्लस टू, यहाँ पे प्लस टू, तो टोटल कितना हो गया बेटा प्लस फोर, टोटल कितना हो गया बेटा प्लस फोर। आ गया समझ में, आ गया समझ में, आ गया समझ में। सीधी सीधी बात है, दो केसेस हैं, दो केसेस हैं, दो केसेस हैं, इन दोनों केसेस से कोऑर्डिनेट कंपाउंड का हम लोग पता लगा सकते हैं। एक बार थम्स अप दे दो मेरे को, एक बार थम्स अप दे दो चैट सेक्शन में कि हाँ जी सर कोई दिक्कत की बात नहीं है, हाँ जी सर कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, हाँ जी सर कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है, हम्म, ठीक है, हम्म, आ जाओ, ठीक है, चलो चलिए बेटा, चलिए बेटा यहाँ पे आइए। अब देखो बेटा, minimum and maximum oxidation state, minimum and maximum oxidation state ये क्या होती है। अब सबसे पहली बात तो ये जो चीज होती है इधर थोड़ा सा संभल के काम करना होता है, है ना। This is not everywhere applicable, ठीक है, जो चीज मैं अभी आपको बताने वाला हूं, जो चीज मैं अभी आपको बताने वाला हूं, जो चीज अभी मैं आपको बताने वाला हूं, ये आप लोग हमेशा नहीं अप्लाई कर सकते, ये आप लोग हमेशा अप्लाई नहीं कर सकते हो। जो चीज मैं अभी आपको बताने वाला हूं मिनिमम और मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में, ये मोटा मोटा हम लोग कहाँ अप्लाई करेंगे, ये हम लोग अप्लाई करेंगे ग्रुप 14 में, 15 में, 16 में और 17 में, यहीं पर ही अप्लाई करेंगे और कहीं पे अप्लाई नहीं करेंगे, और कहीं पे अप्लाई नहीं करेंगे, ठीक है। एक बात मेरी ध्यान से सुनिए, एक बात मेरी ध्यान से सुनिए, मुझे ये बताइए कि सपोज करो आपका ग्रुप 14 का कोई एलिमेंट है, ठीक है, ग्रुप 14 का कोई एलिमेंट है, मुझे बताओ ग्रुप 14 में कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, मुझे बताइए, मुझे बताइए ग्रुप 14 में बेटा कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो क्या यहां पे मैं ये लिख सकता हूं कि इट हैज 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन, बोलो हाँ या ना। क्या मैं बोल सकता हूं कि इट हैज 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन? हाँ जी सर, बिल्कुल सही है। कार्बन की बात कर लो बेटा, जैसे आपके कार्बन फैमिली होती है, कार्बन फैमिली होती है, यहाँ पे कितने होते हैं बेटा, 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, बिल्कुल सही है। मुझे ये बताइए कि अगर ये अपने चारों के चारों इलेक्ट्रॉन खो दे, मतलब अगर ये चारों के चारों अपने इलेक्ट्रॉन लूज कर दे, अगर ये चार के चार इलेक्ट्रॉन लूज कर दे, तो क्या यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर आ जाएगी? क्या यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर आ जाएगी? बिल्कुल सही बात है, चार वैलेंस है, चारों के चारों लूज कर देंगे, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अगर सपोज करो इसको ऑक्टेट कंप्लीट करना है, अगर सपोज करो इसे ऑक्टेट कंप्लीट करना है, तो क्या मुझे इसको चार इलेक्ट्रॉन और देने पड़ेंगे? ये भी चीज समझ में आती है, क्यों? चार इलेक्ट्रॉन है बेटा इसके पास, चार अगर मैं इसको और इलेक्ट्रॉन दे दूं, चार इसको अगर मैं और इलेक्ट्रॉन दे दूं, तो यहाँ पे इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। और अगर ये चार इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है तो ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होगी? माइनस फोर होगी। ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होगी? Minus four. भाई इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है ना, नेगेटिव चार्ज एक्सेप्ट कर रहा है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होगी? Minus four. तो एक रेंज पता चल रही है, मिनिमम वैल्यू कितनी आ रही है? Minus फोर, मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ रही है? Plus four. लेकिन ये किसके लिए? ग्रुप 14 के लिए। हर किसी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो, हर किसी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। ये किसकी है बेटा? ये है आप लोगों की, ये है आप लोगों की बेटा ग्रुप, ग्रुप 14 की, है ना। अब यहां पे देखिए बेटा, अब यहां पे देखिए, अब मैं आप लोगों को लिख के बताता हूं कि मिनिमम और मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट ग्रुप 14, 15, 16, 17 सबकी क्या है, सबकी क्या है। यहां पे देखिए बेटा, यहां पे देखिए, यहां पे देखिए, 14 की क्या निकली? 14 की रेंज निकली माइनस फोर टू प्लस फोर। मुझे बताइए, मुझे बताइए, माइनस फोर टू प्लस फोर, बिल्कुल सही है। ग्रुप 15 की क्या निकलती है? ग्रुप 15 की निकलती है बेटा minus three to plus five. Group 17 oxygen family minus two to plus six. Group 17 halogens minus one to plus seven. लेकिन अगेन मैं बोल रहा हूं इसको हर जगह मत लगाना, मैंने पहले ही आपको कॉशन दे दिया, मैंने पहले ही आपको कॉशन दे दिया है, हर जगह मत लगाना। जैसे, जैसे एग्जांपल बताऊं, ग्रुप 17 की बात करते हैं। ग्रुप 17 में क्या आपका हेलोजन है?
बिल्कुल सही बात है। हेलोजन में आपका सबसे पहला हेलोजन कौन है? फ्लोरीन है, फ्लोरीन है, बिल्कुल सही है। अब अगर मैं आपको बोलूं, अगर जैसे फ्लोरीन है बेटा, fluorine is most electronegative, fluorine आपका हमेशा ऑलवेज माइनस वन में ही एग्जिस्ट करता है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे ये वाला फंडा मत लगा देना फ्लोरीन में भी कि सर जैसे ग्रुप 17 है, ग्रुप 17 तो सर मैक्सिमम प्लस सेवन में जाएगा, लेकिन फ्लोरीन नहीं जाएगा। फ्लोरीन कैसे जाएगा? फ्लोरीन मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है, हमेशा बेटा माइनस वन में रहेगा। तो ये जो मैंने आपको बात बताई है, ये किसी रीजन की वजह से बताई है जो अभी आने वाला है, अभी आने वाला है। हर जगह अप्लाई मत करना ऐसे, हर जगह अप्लाई मत करना, अभी आएगा रुक जाओ, अभी आएगा रुक जाओ, आओ आएगा। जैसे और भी चीजें सुन लो, जैसे ये और भी चीजें सुन लो, जैसे अगर आपका सपोज करो मैंगनीज है, तो मैंगनीज की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है? मैंगनीज की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन प्लस सेवन होती है। जैसे आपका क्रोमियम है, क्रोमियम की मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है बेटा? प्लस सिक्स होती है। कितनी होती है? प्लस सिक्स होती है, बिल्कुल ठीक है। अब ये क्यों बताया सर आपने, ये क्यों बताया? ये हमने इसलिए बताया सर थोड़ा सा मोटिवेट कर दीजिए। बिल्कुल बेटा मोटिवेशन कर देते हैं बेटा, मोटिवेशन कर देते हैं बिल्कुल बेटा। neet का एग्जामिनेशन आपका, neet का एग्जामिनेशन बेटा आपका 50 दिन में है। अगर बेटा अभी पढ़ाई नहीं करी तो फिर बेटा 2025 में, 2025 के लिए करना पड़ेगा तैयारी। बताओ मोटिवेशन मिला या नहीं मिला? सर बहुत मोटिवेशन मिलेगा, इससे ज्यादा बढ़िया कोई मोटिवेशन है? तुम बताओ बेटा। मोटिवेट बेटा यूं कर देते हैं, यूं मोटिवेट कर देंगे। आ जाओ बेटा, कैरोज एसिड, कैरोज एसिड, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, सल्फर की अपन को ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है, सल्फर की बेटा अपन को ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है। जरा निकालना, निकालना एक्स वाला मेथड बेटा, बेटा एक्स जिंदाबाद, एक्स बेटा जिंदाबाद, एक्स वाला मेथड लगाओ। कितने, कितने हाइड्रोजन है सर? दो हाइड्रोजन है, तो हाइड्रोजन एग्जिस्ट करेगा टू इंटू प्लस वन है। सल्फर एग्जिस्ट करेगा, सल्फर को एक्स मान लिया, एक्स निकालना है, plus five into minus two, oxygen पांच है, इक्वल्स टू जीरो। एक्स कितना आ गया बेटा? एक्स आ गया आपका प्लस एट, सही है क्या? एक्स सही है क्या बेटा? एक्स आ गया बेटा आपका प्लस एट, सही है क्या? नहीं, ये है बेटा रॉन्ग, दिस इज रॉन्ग। क्यों सर? ये सर एक्स गलत कैसे हो गया? ये सर एक्स गलत कैसे हो गया? ये गलत है, एक्स प्लस एट आ रहा है यहाँ पे, ऑक्सीडेशन स्टेट सल्फर की प्लस एट आ रही है, गलत है। क्यों? क्यों? देख यहाँ पे, देख यहाँ पे सल्फर कौन से ग्रुप का होता है? सल्फर होता है आपके ग्रुप 16 का। कौन से ग्रुप का होता है? ग्रुप 16 का होता है। ग्रुप 16 में मैक्सिमम आप लोग प्लस सिक्स तक जा सकते हो। मैक्सिमम आप लोग कहां तक जा सकते हो? प्लस सिक्स तक जा सकते हो। तो प्लस एट तो आप जा ही नहीं सकते, प्लस एट तो आप जा ही नहीं सकते हो, तो गड़बड़ है, एक्स वाला मेथड गड़बड़ हो गया। तो अगर एक्स वाला मेथड गड़बड़ हो गया तो अब बेटा आपको कौन बचाएगा?
अब बेटा आपको कौन बचाएगा? अब बचाएगा आपको, आपको कौन? स्ट्रक्चर। कौन बचाएगा बेटा? स्ट्रक्चर। तो यहां देखो इसका स्ट्रक्चर बनाओ, कैरोज एसिड। कैरोज एसिड कैसा स्ट्रक्चर बनता है? S double bond O double bond O, यहां बेटा ओ एच है ना, देख यहां बेटा ओ एच, यहां बेटा ओ ओ एच। स्ट्रक्चर बेटा, स्ट्रक्चर बेटा, स्ट्रक्चर बेटा, स्ट्रक्चर बचाएगा। अब एक बार स्ट्रक्चर पता चल गया तो तो बॉन्ड तोड़ना भाई, एक बार स्ट्रक्चर पता चल गया तो बॉन्ड तोड़, बिल्कुल सही है। आ जाओ बॉन्ड तोड़े। यहाँ पे देखो ये दो बॉन्ड तोड़ा, ऑक्सीजन पे माइनस टू, सल्फर पे प्लस टू। ये वाला दो बॉन्ड तोड़ा, ऑक्सीजन पे माइनस टू, सल्फर पे प्लस टू, बिल्कुल सही है। ये वाला बॉन्ड तोड़ो बेटा, ये वाला बॉन्ड तोड़ो, ऑक्सीजन पे माइनस वन, सल्फर पे प्लस वन। ये वाला बॉन्ड तोड़ो बेटा, ऑक्सीजन पे माइनस वन, सल्फर पे प्लस वन। अब देख जरा, plus one plus two plus one plus two, कितना आ रहा है? प्लस सिक्स आ रहा है। कितना आ रहा है? प्लस सिक्स आ रहा है। हाँ जी सर, प्लस सिक्स आ रहा है, प्लस सिक्स आ रहा है। तो प्लस सिक्स तो चलेगा, प्लस सिक्स तो चलेगा, बिल्कुल चलेगा, बिल्कुल चलेगा। तो प्लस एट नहीं चल रहा था, प्लस सिक्स चलेगा। ऐसे ही बेटा कौन है आपका? मार्शल एसिड है। ऐसे ही बेटा आपका कौन है? मार्शल एसिड है। अब देख यहाँ पे मार्शल एसिड को देख, मार्शल एसिड को देख। अब यहाँ पे आपको सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है, यहाँ पे आपको सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है। निकालो, हमेशा पहले एक्स वाला मेथड है ना बेटा। हाइड्रोजन दो हैं तो टू इंटू प्लस वन, दो सल्फर हैं तो दो एक्स, एट ऑक्सीजन है तो eight into minus two is zero, तो एक्स कितना आ रहा है? प्लस सेवन। एक्स कितना आ रहा है? प्लस सेवन। सही है क्या? सही है क्या बेटा? हमेशा पहले एक्स वाला मेथड से अप्लाई करो। आ रहा है क्या? नहीं, गड़बड़ बेटा। सल्फर प्लस सात भी नहीं जा सकता, प्लस छह ही मैक्सिमम जा सकता है। अब एक बार गड़बड़ हो गई तो उत्तर कौन देगा बेटा? कौन मदद करेगा बेटा? कौन मदद करेगा? स्ट्रक्चर मदद करेगा। अब मार्शल एसिड स्ट्रक्चर देख बेटा, S double bond O, S double bond O, यहां पे बेटा O H, S double bond O, double bond O, और यहाँ पे ओ एच। ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो पर ऑक्सी लिंकेज है, यहाँ पे देखो क्या बेटा, पर ऑक्सी लिंकेज है। अब एक बार आपका पास स्ट्रक्चर आ गया तो तो क्या करो, बॉन्ड तोड़ो, तो तो क्या करो, बॉन्ड तोड़ो। तो यहाँ पे तो देखो बॉन्ड तो सीधा सीधा तोड़ो, यहाँ माइनस टू, यहाँ प्लस टू, यहाँ बेटा माइनस वन, यहाँ बेटा प्लस वन, ये बॉन्ड तोड़ो, यहाँ माइनस टू, यहाँ प्लस टू, ये वाला बॉन्ड तोड़ो बेटा, यहाँ माइनस वन, यहाँ प्लस वन। ठीक है, तो यहाँ पे देखो क्या चार्ज है, plus two plus one plus two plus one, कितना चार्ज आ गया बेटा, प्लस सिक्स। प्लस सिक्स तो अलाउड है, प्लस सिक्स तो अलाउड है। यहाँ पे भी देखो बेटा प्लस सिक्स, यहाँ पे भी देखो बेटा प्लस सिक्स, यहाँ पे भी देखो बेटा प्लस सिक्स, तो प्लस सिक्स तो अलाउड है, ये चल जाएगा। अब बिल्कुल बेटा एक एक बच्चा बहुत ही शानदार डाउट पूछ रहा है, एकदम मजा आ गया बेटा डाउट सुन के कि सर स्ट्रक्चर कैसे बनाएं। बिल्कुल एकदम वैलिड रीजन, वैलिड क्वेश्चन है कि सर हमें कैसे स्ट्रक्चर पता चलेगा, सर आपने तो पूरी केमिस्ट्री पढ़ रखी है तो आपको तो ये स्ट्रक्चर आते हैं, सर हमें कैसे पता चलेगा। तो बेटा उसका जवाब है आन, उसका जवाब है बेटा आपका आ, पढ़ाई, उसका जवाब है बेटा टाइम। जैसे जैसे आपकी केमिस्ट्री आगे चलती जाएगी, जैसे जैसे बेटा आपकी केमिस्ट्री चलती जाएगी आपको ये चीज आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन बेटा उसके लिए आपको समय देना पड़ेगा, उसके लिए आपको समय देना पड़ेगा, ठीक है। आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। अभी मैं जितना बना रहा हूं उतना रेडॉक्स के लिए बहुत है, अभी मैं आपको जितना बता रहा हूं उतना रेडॉक्स के लिए बहुत है, ठीक है। अब देखिए बेटा नेक्स्ट देखिए, ये बेटा सी आर ओ फाइव, इसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, धरती फिर बढ़ती फिर मस्त मगन में, कौन है बेटा, बटरफ्लाई स्ट्रक्चर। कौन है बेटा, butterfly structure, C R O five. यहाँ पे देखो बेटा तितली है, तितली बेटा हवा की रानी है, हवा से निकालोगे बेटा तो परेशानी है, ठीक है। पंछी देखो नहीं दिख रही बेटा, तितली नहीं दिख रही, ये दो पंख नहीं दिख रहे हैं इसको, पंख नहीं दिख रहे हैं इसके। देखो अब एक बार बेटा ये बटरफ्लाई स्ट्रक्चर, एक बार बेटा स्ट्रक्चर आ गया तो बेटा काटो स्ट्रक्चर को, बेटा बॉन्ड तोड़ो। तो यहां देख ये बॉन्ड तोड़े, यहां माइनस टू, यहां प्लस टू, ऑब्वियसली क्रोमियम की लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये कितना आ गया प्लस टू। यहां बॉन्ड तोड़ माइनस वन प्लस वन, यहां बॉन्ड तोड़ बेटा माइनस वन प्लस वन, यहां बॉन्ड तोड़ बेटा माइनस वन प्लस वन, बॉन्ड तोड़ बेटा माइनस वन प्लस वन, तो कितना हो गया plus one plus one plus one plus one plus two, कितना हो गया बेटा प्लस सिक्स, कितना हो गया बेटा प्लस सिक्स, कितना हो गया प्लस सिक्स, तो प्लस सिक्स तो चलेगा। क्रोमियम की highest oxidation state is plus six, highest oxidation state is plus six, ठीक है। तो बटरफ्लाई स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे K three C R O eight, ये कौन सा स्ट्रक्चर है, ये बेटा केकड़ा स्ट्रक्चर है, ये बेटा केकड़ा स्ट्रक्चर है। सर केकड़ा स्ट्रक्चर, क्रैब है बेटा, क्रैब, अरे देखो क्रैब बनेगा यहाँ पे, ये देखो क्रैब बनेगा बेटा सी आर, यहाँ बेटा ओ ओ, यहाँ देखो ओ, यहाँ देखो ओ ओ ओ वाइट कपड़ा, ओ वाइट कपड़ा, यहाँ देखो यहाँ के प्लस, यहाँ के प्लस, यहाँ के प्लस, यहाँ पे देखो केकड़ा दिख रहा है आपको, केकड़ा दिख रहा है बेटा, केकड़ा दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है। एक बार बेटा आपने स्ट्रक्चर बना लिया तो उसके बाद तो आप क्या करोगे, बॉन्ड तोड़ोगे। उसके बाद तो बेटा आप लोग बॉन्ड तोड़ोगे। तो यहाँ देखो बॉन्ड तोड़े, यहाँ माइनस वन, यहाँ प्लस वन, ठीक है, यहाँ बेटा माइनस वन, यहाँ प्लस वन, यहाँ बेटा माइनस वन, यहाँ प्लस वन, यहाँ बेटा माइनस वन, यहाँ प्लस वन, यहाँ बेटा माइनस वन, यहाँ प्लस वन। तो कितने प्लस वन आ गए? पांच, ठीक है, एक दो तीन चार पांच। तो यहाँ पे क्या आ गया बेटा? प्लस फाइव, प्लस फाइव चलेगा, बिल्कुल चलेगा, प्लस सिक्स तक जाता है <laughs> प्लस सिक्स तक जाता है, तो प्लस फाइव तो चलेगा, प्लस फाइव तो चलेगा, प्लस फाइव तो चलेगा, सही है, सही है। एक बार बेटा मुझे चैट सेक्शन में, एक बार बेटा चैट सेक्शन में, एक बार बेटा चैट सेक्शन में हू हा कर दीजिए, सेशन को बेटा एक बार लाइक कर दीजिए कि हाँ जी सर सही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम लोग आगे बढ़ सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। ऑक्सीडाइजिंग एंड रिड्यूसिंग एजेंट की तरफ हम लोग, हम लोग आगे बढ़ते हैं। बताओ सर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री कब करवाएंगे? बेटा सीक्वेंस से चल रहे हैं यार, देखो शेड्यूल आपको पूछने की जरूरत नहीं है, एकदम सीक्वेंस से चल रही हैं चीजें, एकदम सीक्वेंस से चल रही हैं। मैं, मैं अपना दिमाग लगा ही नहीं रहा हूं, है ना, ना ही मैं आप लोगों से पूछ रहा हूं कि फिजिकल केमिस्ट्री करवाऊं, इनऑर्गेनिक करवाऊं या ऑर्गेनिक करवाऊं। क्लास इलेवेंथ की पहले चैप्टर से स्टार्ट किया है और सीक्वेंस प्रॉपर एनसीईआरटी सीक्वेंस हम लोग फॉलो कर रहे हैं। मोल हो गया, atomic, periodic, chemical, thermo, equilibrium, आज रेडॉक्स। इक्विलिब्रियम हमने दो, दो पोर्शन थे, केमिकल और आयनिक, उसके हमने केमिकल का अलग करा, उसके लिए हमने आयनिक का अलग करा, आज रेडॉक्स कुछ नहीं। फिर नेक्स्ट पी ब्लॉक आएगा, फिर आप लोगों का आईयूपीएसी आएगा, आइसोमेरिज्म आएगा, जीओसी आएगा, फिर हाइड्रोकार्बन आएगा, एक एक करके सारी चीजें आती जाएंगी। अब इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री देख लो बेटा आप कब है वो, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री देख लो, उसके बाद हम लोग फिर ट्वेल्थ की तरफ चलेंगे। सॉल्यूशंस है, काइनेटिक्स है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है, कोऑर्डिनेशन है, डीएफ है, पी ब्लॉक है, क्लास ट्वेल्थ की आपकी ऑर्गेनिक है, बस एक एक सीधा सीधा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए बेटा ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट क्या होते हैं। देखो जो रिड्यूसिंग एजेंट कौन होता है, देखो रिड्यूसिंग एजेंट कौन होता है, यहाँ पे देखिए लिख रखा है, यहाँ पे देखिए लिख रखा है, रिड्यूसिंग एजेंट वो होता है विच इटसेल्फ अंडरगोज ऑक्सीडेशन। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, रिड्यूसिंग एजेंट कौन है? जो सामने वाले को रिड्यूस कर रहा है। रिड्यूसिंग एजेंट कौन होता है? जो सामने वाले को रिड्यूस कर रहा है। और अगर सामने वाले को रिड्यूस कर रहा है तो खुद का क्या होगा? ऑक्सीडेशन। देखिए बेटा redox reaction में ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों साथ साथ चलती हैं, दोनों साथ साथ चलती हैं। तो अगर मैं रिड्यूसिंग एजेंट हूं तो मैं सामने वाले का क्या कर रहा हूं? रिडक्शन कर रहा हूं। तो अगर सामने वाले का रिडक्शन हो रहा होगा तो मेरा खुद का क्या होगा? ऑक्सीडेशन। मेरा खुद का क्या होगा? Oxidation, which itself undergoes oxidation.
एंड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है? जैसे सपोज करो मैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हूं, तो मैं सामने वाले को क्या कर रहा हूं? ऑक्सीडाइज। सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर रहा हूं तो खुद का क्या होगा? Reduction, which itself undergoes reduction. बिल्कुल ठीक है सर, बिल्कुल ठीक है। अब यहां पे एक बेहद इंपॉर्टेंट चीज आती है नोटवा के साथ, है ना। नोटवा बेटा आ चुका है आप लोगों का सिलेक्शन करवाने। वेलकम नोटवा, लेट्स वेलकम नोटवा, ठीक है। अब नोटवा क्या बोल रहा है, तीन पॉइंट लेके आया है नोटवा। क्या बोल रहा है, बड़े ध्यान से सुनिए। सबसे पहला पॉइंट ये बोल रहा है कि एन एलिमेंट, ऐसा कोई एलिमेंट जो अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है, अगर कोई एलिमेंट अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में can act only as oxidizing agent, can act only as oxidizing agent. Sir इसका क्या मतलब, सर इसका क्या मतलब? जैसे सपोज करो के एम एन ओ फोर, यहाँ पे मैंगनीज पता है किसमें है? मैंगनीज है प्लस सेवन में, निकाल लेना, निकाल सकते हो अब तो बेटा ऑक्सीडेशन स्टेट। और यहाँ पे ये क्या है, अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में, it is in its maximum oxidation state. अब मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, अगर मैं इसका फर्दर, सुनना ध्यान से, अगर मैं इसका फर्दर ऑक्सीडेशन करवाना चाहूं, मतलब प्लस सेवन से इसको प्लस एट प्लस नाइन लेके जाऊं, तो क्या ये पॉसिबल है क्या? क्या ये पॉसिबल है क्या? नहीं, this is not possible, this is not possible. ये पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है। क्यों? क्योंकि भाई साहब अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे पहुंच चुके हैं। लेकिन उधर ही बेटा अगर मैं इसे रिडक्शन करवाना चाहूं, अगर मैं इसे रिडक्शन करवाना चाहूं तो ये बिल्कुल पॉसिबल है। मतलब प्लस सेवन से, प्लस सेवन से ये आपके प्लस सेवन से आपका प्लस सिक्स जा सकता है, प्लस फोर जा सकता है, प्लस टू जा सकता है, तो रिडक्शन पॉसिबल है ना। हाँ, रिडक्शन अगर पॉसिबल है, खुद का रिडक्शन हो रहा है, तो कैसे बिहेव करेगा? As oxidising agent. कैसे बिहेव करेगा? As oxidising agent. बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। अगर रिडक्शन पॉसिबल है, खुद का रिडक्शन हो रहा है, तो कैसे बिहेव करेगा? As oxidising agent. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अब उधर ही बेटा ये लाइन सुनो, ये लाइन सुनो बेटा, एक और नोट की लाइन सुनो, क्या बोल रहा है? An element having minimum oxidation state, अगर कोई एलिमेंट अपना मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में can act only as reducing agent, can act only as reducing agent. Sir क्या मतलब, समझाइए, समझाइए। जैसे सपोज कर सी एच फोर, यहाँ पे ऑक्सी, यहाँ पे कार्बन है बेटा माइनस फोर में, माइनस फोर इसकी मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट है। कैसे पता चली कार्बन की माइनस फोर मिनिमम होती है? कैसे पता चली? यहां देख, carbon is group fourteen element, minimum कितनी है? माइनस फोर, मिनिमम कितनी है? माइनस फोर। तो यहां देखो, यहां देखो, क्या ये मिनिमम में है? हाँ, मिनिमम में है, हाँ। अब सुन ध्यान से, अगर मैं इसका रिडक्शन करवाना चाहूं, मतलब मतलब माइनस फोर से माइनस फाइव लेके जाना चाहूँ, माइनस सिक्स, माइनस सेवन, क्या ये जाएगा? नहीं भाई, मिनिमम पे पहुंच चुका है और नीचे नहीं गिर सकता, माइनस पांच, माइनस छह, माइनस सात नहीं जा सकता, तो दिस इज नॉट पॉसिबल। इसका रिडक्शन बेटा पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन क्या इसको मैं अगर ऑक्सीडेशन करना चाहूं, क्या इसका मैं ऑक्सीडेशन करना चाहूं, मतलब माइनस फोर से माइनस टू ले जाऊं, जीरो ले जाऊं, प्लस टू ले जाऊं, प्लस फोर ले जाऊं, जा सकता है? बिल्कुल जा सकता है। तो अगर बेटा ये खुद का ऑक्सीडेशन करवा रहा है, खुद का ऑक्सीडेशन करवा सकता है, तो क्या रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करेगा? खुद का ऑक्सीडेशन करवा रहा है तो acts as a reducing agent, reducing agent. बात सही है या नहीं है? बिल्कुल सही है। और अगर कोई बीच में है, an element in intermediate oxidation state can act as both oxidizing agent as well as reducing agent. ये दोनों की तरह काम कर सकता है, ये दोनों की तरह काम कर सकता है। जैसे एग्जाम्पल देखो, आपका एग्जाम्पल है H N O two, H N O two, तो यहां पे नाइट्रोजन है, हाँ जी सर, यहां पे नाइट्रोजन है, हाँ जी sir, nitrogen is in plus three oxidation state, nitrogen is in plus three oxidation state. अब यहां से, यहां से ये इंटरमीडिएट में है, नाइट्रोजन ग्रुप फिफ्टीन का होता है, नाइट्रोजन बेटा ग्रुप फिफ्टीन का होता है। ग्रुप फिफ्टीन कहां से कहां लाई करता है? Minus three to plus five, तो बीच का है ना, नहीं मिनिमम है नहीं मैक्सिमम है। अब मुझे बताओ क्या इसको प्लस थ्री से, इसको प्लस थ्री से ऑक्सीडेशन पॉसिबल है या नहीं है? मुझे बताओ क्या प्लस थ्री से क्या इसका ऑक्सीडेशन पॉसिबल है? प्लस थ्री से प्लस फाइव ले जाओ, पॉसिबल है या नहीं है? है, it is possible, it is possible. तो अगर इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है तो it can act as reducing agent, it can act as reducing agent and and इसका रिडक्शन भी पॉसिबल है, इसका रिडक्शन भी पॉसिबल है, मतलब प्लस थ्री से जीरो ले जाओ, माइनस थ्री ले जाओ, तो दिस इज आल्सो पॉसिबल। खुद का रिडक्शन हो रहा है तो it can act as oxidizing agent, it can act as oxidizing agent. तो अगर बीच में हो तो दोनों की तरह बिहेव कर सकते हो, दोनों की तरह बिहेव कर सकते हो। आई बात समझ में? आई बात समझ में? सेशन को लाइक करके बता देंगे हाँ जी सर समझ में आ गई। जितने भी बेटा हैंडसम लड़के हैं, सभी के सभी हैंडसम लड़के बेटा इस सेशन को लाइक करेंगे। जितने भी बेटा सुंदर लड़कियां हैं, सभी की सभी बेटा इस सेशन को लाइक करेंगी। ठीक है, अब आप डिसाइड करो, आप डिसाइड करो, मैंने तो आपको बता दिया, ठीक है, है ना, मेरे हिसाब से तो बेटा आप बेस्ट हो, है ना, मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, चलो अब देखते हैं बेटा, देखते हैं, आ जाओ यहाँ देखो, सम इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स, ये बेटा आप लोगों के एनसीईआरटी में दे रखे हैं, बेहद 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है, बेहद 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है, चलो ठीक है, आ जाओ बेटा। हाँ सबसे इंपॉर्टेंट है ये चीज है ना, सम इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स। अब देखो सबसे पहला कंपाउंड क्या आ रहा है, सबसे पहला इसमें कंपाउंड आ रहा है बेटा carbon sub oxide. Carbon sub oxide क्या है बेटा ये, C three O two, C three O two. अब ध्यान से सुन, ध्यान से सुन, मेरे को बेटा ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है किसकी, कार्बन की। मुझे ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है कार्बन की। कैसे निकालूंगा यार जरा बताओ। कार्बन की अगर मुझे ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है तो कैसे निकालूंगा? कितने कार्बन है सर, तीन कार्बन है, तो थ्री एक्स कर दें, हाँ थ्री एक्स कर दें, हाँ। कितने ऑक्सीजन है, दो, तो टू इंटू माइनस टू कर दें, हाँ, इक्वल्स टू जीरो, तो एक्स कितना आ गया, प्लस फोर बाय थ्री। बताइए एक्स कितना आ गया, प्लस फोर बाय थ्री आ गया, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही। तो सबसे पहली बात तो फ्रैक्शनल आ रही है ऑक्सीडेशन स्टेट, क्या पॉसिबल है? क्या फ्रैक्शनल ऑक्सीडेशन स्टेट हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। सबसे पहले तो बेटा पेट में ये बात हजम करेंगे। अब जरा इस कार्बन सब ऑक्साइड का स्ट्रक्चर देखो तो आप लोगों को और भी चीज क्लियर होगी। सर स्ट्रक्चर बताइए, स्ट्रक्चर बताइए सर कार्बन सब ऑक्साइड का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का होता है। स्ट्रक्चर बेटा कुछ इस तरीके का इसका स्ट्रक्चर होता है, स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का होता है। यहाँ पे देखो ये है, एक बार स्ट्रक्चर पता चल गया तो बेटा आपका काम क्या है, बॉन्ड तोड़ना। आपका काम क्या है बेटा, बॉन्ड तोड़ना, ठीक है। तो आओ जरा बॉन्ड तोड़े, ये बॉन्ड तोड़ा बेटा, यहाँ पे बेटा माइनस टू, यहाँ पे बेटा प्लस टू, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। अब ये वाला बॉन्ड तोड़ो, अब यहां से तो कोई चार्ज डेवलप होगा नहीं, क्यों? क्योंकि लेफ्ट साइड भी कार्बन, राइट साइड भी कार्बन, कोई चार्ज डेवलप नहीं हुआ। ये वाला बॉन्ड तोड़ो, यहां भी कोई चार्ज डेवलप नहीं हुआ, left side carbon, right side carbon, तो बीच वाले कार्बन पे क्या चार्ज आ गया, जीरो, ठीक है। अब ये वाला बॉन्ड तोड़ो बेटा, जैसे ये वाला बॉन्ड तोड़ोगे तो ऑक्सीजन पे चार्ज माइनस टू, कार्बन पे चार्ज प्लस टू, बिल्कुल सही। अब ध्यान से देख, ध्यान से देख बेटा, इंडिविजुअल कार्बन पे, इंडिविजुअल कार्बन पे क्या चार्ज आया, इस पे कितना चार्ज आया, प्लस टू, इस पे कितना जीरो, इस पे कितना प्लस टू। तो ध्यान से सुनना, इंडिविजुअल एटम पे कभी भी फ्रैक्शनल ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं आएगी, कभी भी नहीं आएगी। अगर फ्रैक्शनल आ रही है, जैसे फोर बाय थ्री आया, एक्स वाले मेथड से क्या है फोर बाय थ्री, तो इसका मतलब क्या है, it is average oxidation state, average oxidation state है ये। कैसे, जरा ऐड करो तीनों को, तीनों को ऐड करो, plus two zero plus two, तो टोटल चार्ज कितना है, प्लस फोर, बिल्कुल ठीक है। और कितने कार्बन है, एक दो तीन, टोटल कार्बन कितने हैं, तीन, तो प्लस फोर बाय थ्री, तो क्या आया है, एवरेज आया है। कभी भी अगर फ्रैक्शनल ऑक्सीडेशन स्टेट आ रही है, that means it is average. Individual atom पे कभी भी फ्रैक्शन नहीं आएगा।
एक और एग्जांपल कराता हूं और ज्यादा क्लियर होगा। ट्राई ब्रोमो ऑक्टा ऑक्साइड पीवाईक्यू में पूछा जा चुका है, शायद 2016 में आया था या 17 में आया था, एग्जैक्टली ईयर याद नहीं है। ट्राई ब्रोमो ऑक्टा, ऑक्टा ऑक्साइड इसमें ये पूछा गया। क्या होता है यहाँ पे देखो, बी आर थ्री ओ एट। सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर बनाइए, सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर बनाइए। तो यहाँ पे देखो डबल बॉन्ड हो, डबल बॉन्ड हो, डबल बॉन्ड हो। यहाँ पे देखो बेटा, सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर बनाते हैं। ये देखो स्ट्रक्चर बना दिया। अब इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट भी निकाल दो, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट भी निकाल दो। कितने ब्रोमीन है सर? 3 ब्रोमीन है, तो क्या मैं थ्री एक्स बोल दूं? हाँ। कितने ऑक्सीजन है? 8, तो eight into minus two is zero. तो एक्स कितना है? Plus sixteen by three. X कितना है? Plus sixteen by three. अगर फ्रैक्शन आ रही है तो आपको समझ जाओ, लिख दो, it is average oxidation state, it is average oxidation state. अब देख इंडिविजुअल ब्रोमीन पे क्या चार्ज है, कुछ नहीं बॉन्ड तोड़ने, कुछ नहीं बॉन्ड तोड़ने। यहां देख ये बॉन्ड तोड़ा, हाँ ये बॉन्ड तोड़ा तो यहां माइनस टू, यहां प्लस टू, ये बॉन्ड तोड़ा यहां माइनस टू, यहां प्लस टू, ये बॉन्ड तोड़ा यहां माइनस टू, यहां प्लस टू, ये वाला बॉन्ड तोड़, इस पे कोई चार्ज नहीं आएगा। देखिए यहाँ पे भी ब्रोमीन, यहाँ पे भी ब्रोमीन, तो कोई चार्ज नहीं आया, कोई चार्ज नहीं आया। अब देख इस पे कितना चार्ज हो गया, plus two, plus two, plus two, कितना हो गया? प्लस सिक्स। तो देख इंडिविजुअल तो फ्रैक्शन नहीं आया, इंडिविजुअल तो फ्रैक्शन नहीं आया। अब जरा बीच वाले को देख, अब जरा बीच वाले को देख, ये वाला बॉन्ड तोड़ दो, कोई चार्ज नहीं आएगा। ये वाला बॉन्ड तोड़ो बेटा तो यहाँ पे आएगा बेटा माइनस टू, यहाँ पे आएगा बेटा प्लस टू। ये वाला बॉन्ड तोड़ो बेटा तो यहाँ पे आएगा बेटा माइनस टू, यहाँ पे आएगा बेटा प्लस टू। तो देख ब्रोमीन पे कितना चार्ज आ रहा है, ब्रोमीन पे आ रहा है प्लस टू प्लस टू, कितना आ रहा है? प्लस फोर, कितना आ रहा है? प्लस फोर, बिल्कुल सही। अब यहाँ देख, यहाँ भी अगर सारे बॉन्ड तोड़ोगे तो ये तोड़ो, ये तोड़ो, ये तोड़ो, plus two plus two plus two, तो कितना आएगा बेटा? प्लस सिक्स, प्लस सिक्स। तो देख लो, देख लो, इंडिविजुअल ब्रोमीन पे फ्रैक्शन नहीं आया, इंडिविजुअल एटम पे कभी भी फ्रैक्शनल आ ही नहीं सकता है। तो देख टोटल चार्ज कितना है, plus six plus four plus six, तो टोटल चार्ज कितना है बेटा? प्लस का सिक्सटीन। कितने ब्रोमीन है? 3, तो 3 पे डिवाइड, तो ये क्या है? एवरेज है। क्या है बेटा? एवरेज है, एवरेज है, एवरेज है। निमिषा वहां पे भी बेटा एवरेज ही है, वो वहां पे भी बेटा क्या है? एवरेज ही है, एवरेज ही है। मिसमैच हो गया बेटा, सही कर देते हैं। 3 2 1 here we go. सही कर दिया बेटा, सही कर दिया बेटा, सही कर दिया। इसमें क्या हो गया बताओ? सही कर दिया बेटा, सही कर दिया, बताइए।
बताइए बताइए, सही है, सही है। तो ये एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट होता है। अब यहाँ पे ये एन फैक्टर, अब ये बेहद इंपॉर्टेंट है, नॉर्मेलिटी भी पढ़नी है अपन को, है ना, आज अपन को नॉर्मेलिटी भी पढ़नी है, तो उसके लिए ये एन फैक्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। आज हम लोग एन फैक्टर पढ़ना स्टार्ट करते हैं, एन फैक्टर पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ध्यान यहाँ लगाओ बेटा, ध्यान यहाँ लगाओ, ध्यान यहाँ लगाओ। सबसे पहले अगर कोई आपसे ये पूछे कि सर एन फैक्टर होता क्या है, एन फैक्टर होता क्या है, तो एन फैक्टर कुछ नहीं है, it is just a number. N factor क्या है? कुछ नहीं है, बस एक नंबर है। अब कैसे निकालते हैं एन फैक्टर, यही बेटा पूरा का पूरा खेल है। तो एन फैक्टर अब अपन लोगों को अलग अलग चीजें देखनी है, एसिड्स का देखना है, बेस का देखना है, सॉल्ट का देखना है, चार्ज का देखना है, एलिमेंट का देखना है और रिएक्शन का देखना है। एक एक करके देखना स्टार्ट करें, एक एक करके देखना स्टार्ट करें। हाँ जी सर, सबसे पहले आओ एसिड्स का, सबसे पहले आओ एसिड का। तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, N factor for acids is, N factor acid का क्या है, क्या है, number of H plus ion given और number of OH minus ion taken. देखो एसिड कौन होते हैं, एसिड कौन होते हैं, जो H plus देते हैं, सही बात है, या फिर जो OH माइनस आयन लेते हैं। तो भाई साहब बोल रहे हैं अगर आपको एन फैक्टर निकालना है तो सीधा सीधा बताओ कितने H plus दे रहे हो, एक दे रहे हो, दो दे रहे हो, तीन दे रहे हो, वो उसका एन फैक्टर है। कितने OH माइनस आयन ले रहे हो, एक ले रहे हो, दो ले रहे हो, तीन ले रहे हो, वो उसका एन फैक्टर है। जैसे बाबू बाबू यहां देख, यहां देख बेटा, जैसे HCl कितने H plus छोड़ता है सर, एक छोड़ता है, एक छोड़ता है, एक H plus, तो एन फैक्टर कितना, वन। जैसे बेटा H2SO4 कितने H plus छोड़ता है सर, दो, तो एन फैक्टर कितना, दो। जितने H plus release कर रहे हो उतना ही एन फैक्टर, बिल्कुल ठीक है। अब यहां देख, यहां देख, अब जैसे ये फॉस्फोरस है, ये जैसे फॉस्फोरस वाले, ठीक है, यहाँ पे अगर मैं आपको एन फैक्टर बताऊं तो यहाँ पे देखो इसका एन फैक्टर कितना होता है, यहाँ पे एन फैक्टर इसका होता है तीन, यहाँ पे इसका एन फैक्टर होता है बेटा टू, यहाँ पे इसका एन फैक्टर होता है बेटा वन। सबसे पहले तो ये ले लो, सबसे पहले तो ये ले लो इसका एन फैक्टर, ठीक है। अब हम लोग क्या सीखे, अब हम लोग ये सीखे कि जितने हाइड्रोजन हैं जरूरी नहीं वही एन फैक्टर हो। जैसे देखो यहाँ पे कितने हाइड्रोजन, तीन, लेकिन एन फैक्टर दो, यहाँ पे कितने हाइड्रोजन, तीन, लेकिन एन फैक्टर एक, है ना। तो इधर हम लोगों को कुछ चीज और देखनी पड़ेगी कि सर एन फैक्टर कैसे निकालते हैं। ये सर तीन दो एक कैसे आया, इसका आंसर आता है एन, इसका आंसर आता है स्ट्रक्चर से। तो देखो स्ट्रक्चर बनाता हूं, स्ट्रक्चर बनाता हूं, देखो मैंने इसका स्ट्रक्चर बनाया, इसका स्ट्रक्चर बनाया, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, ये इसका स्ट्रक्चर बनाया, इसका स्ट्रक्चर बनाओ सर, इसका भी स्ट्रक्चर बना देता बेटा, सबका स्ट्रक्चर बनाएगा बेटा। सर स्ट्रक्चर कैसे बनाए बेटा, मैं सिखा रहा हूं ना आपको, घबराओ मत बेटा, घबराओ नहीं, है ना। ये सारी चीजें बेटा आपकी पूरी पूरी जब केमिस्ट्री हो जाएगी तो आप भी बेटा स्ट्रक्चर बनाने लगोगे, लेकिन जब तक बेटा पूरी केमिस्ट्री नहीं आती है तब तक घबराने का नहीं है, नितेश भैया आपके साथ हैं, ठीक है। ये स्ट्रक्चर बनाए। अब आपको एन फैक्टर के लिए वही हाइड्रोजन काउंट करने हैं जो ऑक्सीजन के साथ जुड़े हुए हैं।
मैं वापस रिपीट कर रहा हूं, एन फैक्टर के लिए वो ही हाइड्रोजन काउंट करोगे जो ऑक्सीजन के साथ जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पे देखो कितने हैं, क्या यहाँ पे एक है, हाँ, क्या यहाँ पे दो है, हाँ, क्या यहाँ पे तीन है, हाँ, तो एन फैक्टर कितना, तीन, एन फैक्टर कितना, तीन। यहां देख, क्या यहाँ पे एक है, क्या यहाँ पे दो है, हाँ, तो कितने हैं, दो ही हैं। तो ये वाला काउंट नहीं करोगे क्योंकि ये फॉस्फोरस के साथ जुड़ा हुआ है, ये फॉस्फोरस के साथ जुड़ा हुआ है, ये काउंट नहीं करोगे, केवल ऑक्सीजन के साथ जुड़े हुए हैं जो, तो कितने हैं, दो, तो यहाँ पे कितना आ गया, दो आ गया, कितना आ गया, दो आ गया। अब यहां देख, यहां सिर्फ और सिर्फ एक है, यहां सिर्फ और सिर्फ एक है, तो एक है तो एक ही आएगा, बिल्कुल। ये भी काउंट नहीं करोगे, ये भी काउंट नहीं करोगे, बिल्कुल ठीक है सर, बिल्कुल ठीक है। ये चीज समझ में, ये चीज समझ में आई, हाँ जी सर ये चीज समझ में। अब यहां देख, अब यहां देख, अब यहां देख, H three B O three, इसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, इसको हम लोग बोलते हैं बेटा बोरिक एसिड या फिर ऑर्थोबोरिक एसिड। अब देखो ये क्या है, सबसे पहले तो बेटा पेट में बात हजम होनी चाहिए कि इसका एन फैक्टर कितना है, वन है। कैसे है वो भी मैं बता रहा हूं आपको, कैसे है वो भी मैं बता रहा हूं। इसका एन फैक्टर कितना है, वन है, और ये एक अतरंगी टाइप का एसिड है, ये एक अतरंगी टाइप का एसिड है। ये क्या है बेटा, ये H plus release नहीं करता है, बड़े ध्यान से समझना। देखो मेजॉरिटी आपके एसिड क्या होते हैं, H plus donor, जैसे यहां से H, H plus निकलेगा, यहां से H plus निकलेगा, तो मेजॉरिटी जो एसिड होते हैं those are H plus donor acid. लेकिन जो बोरिक एसिड होता है it is an OH minus ion acceptor acid, it is an OH minus ion acceptor acid. और इसे हम लोग और क्या बोलते हैं, लुईस एसिड भी बोलते हैं। हम लोगों ने आयनिक इक्विलिब्रियम पढ़ा है, इसको हम लोग लुईस एसिड भी बोलते हैं। सर कैसे कैसे काम करता है ये बताइए। देखो H three B O three को अगर मैं थोड़ा सा बेटा घुमा फिरा के लिखूं तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूं B O H whole thrice, ऐसे भी लिख सकता हूं, है ना। यहाँ पे देखो तीन हाइड्रोजन हो जाएंगे, जूम करें, यहाँ पे देखो बेटा तीन हाइड्रोजन हो गए, हाँ, यहाँ पे देखो एक बोरॉन है, हाँ, यहाँ पे देखो तीन ऑक्सीजन है, ठीक है। तो बोरिक एसिड है, मैं इसको इस तरीके से भी लिख सकता हूँ, हाँ। अब इसको हमने क्या करा बेटा, पानी में डाला, बेटा पानी पानी हो गया, है ना। बोरिक एसिड को हमने क्या कर दिया बेटा, पानी पानी कर दिया। अब पानी में हमें पता है दो चीजें होती हैं, क्या होती है, H plus, हाँ जी, और क्या होती है, OH माइनस आयन। तो बोरिक एसिड करता क्या है, बोरिक एसिड क्या करता है, इस OH माइनस आयन को बेटा लपक लेता है, है ना। OH माइनस आयन को क्या करता है बेटा, लपक लेता है। बोरिक एसिड OH माइनस आयन को बेटा लपक लेता है। तो यहां पे ये क्या बना लेता है, यहां पे ये बना लेता है BOH whole four minus. और पीछे बेटा तन्हा कौन छूट गया बेटा, तन्हाई, तन्हाई, हाइड्रोजन गा रहा है बेटा, H plus गा रहा है बेटा, तन्हा कर दिया उसे बेटा, तन्हा कर दिया, बिल्कुल कर दिया, तन्हा कर दिया, बिल्कुल कर दिया। यहाँ पे देखो तो यहाँ पे कितने H प्लस अल्टीमेटली कितने H प्लस आया, अल्टीमेटली कितने H प्लस आया, एक आया, तो एक H प्लस आया तो एक एन फैक्टर, एक H प्लस आया तो बेटा एक ही एन फैक्टर होगा। बिल्कुल सत्य वचन है, बिल्कुल सत्य वचन है। हाँ, यहाँ पे अब एक और चीज बताई जाती है, है ना, वो थोड़ा सा पी ब्लॉक का हिस्सा है, लेकिन बेटा मैं आपको यहीं पर ही बता देता हूं। यहाँ देख, बोरॉन बेटा कितने बॉन्ड बना रहा है? सर तीन बॉन्ड बना रहा है। यहाँ पे बोरॉन कितने बॉन्ड बना रहा है? यहाँ पे तीन बॉन्ड बना रहा है। तीन बॉन्ड के साथ इसकी हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पे होती है sp2, और यहाँ पे कितने बनाता है? चार OH, तो चार बॉन्ड बनाता है, हाइब्रिडाइजेशन हो जाती है sp3, तो हाइब्रिडाइजेशन भी चेंज हो जाती है। ये भी एक सवाल पूछा जा सकता है, पी ब्लॉक में आएगा क्लास इलेवेंथ में, जो हम लोग संडे को करेंगे, जो हम लोग संडे को करेंगे, जो हम लोग संडे को करेंगे, ठीक है। ये चीज समझ में आई, ये चीज सर समझ में आ गई हमको, ठीक है, ये चीज समझ में आ गई। अब यहाँ पे देखिए बेटा, अब यहाँ पे देखिए एक और नोटवा भाई साहब, है ना, नोटवा ही नोटवा है बेटा, चारों तरफ बेटा नोटवा ही नोटवा है आज, ठीक है। यहाँ देखो नोटवा क्या बोल रहा है, नोटवा सबसे पहले बात समझो नोटवा की, है ना बेटा, दिल की बात समझना नोटवा की, दिल बोलना क्या चाह रहे हैं नोटवा। नोटवा ये बोलना चाह रहे हैं कि जो एन फैक्टर है, N factor for same substance can vary for a different reaction. जो एन फैक्टर है ना बेटा, जो एन फैक्टर है ना बेटा, एन फैक्टर क्या है बेटा, सेम सब्सटेंस का वेरी कर सकता है। एन फैक्टर सेम सब्सटेंस का क्या कर सकता है, वेरी कर सकता है, डिपेंडिंग ऑन रिएक्शंस। सर कैसे, ध्यान यहां सुनो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो कैसे, यहां पे देखिए, यहां पे देखिए। जैसे सपोज करो आपकी ये रिएक्शन है, हमको एन फैक्टर किसका निकालना है, हमको एन फैक्टर निकालना है H3PO4 का, हमको एन फैक्टर निकालना है H3PO4 का। मुझे यहां पे बताइए कितने हाइड्रोजन है, मुझे यहां पे बताओ क्या यहाँ पे कितने हाइड्रोजन है, तीन हाइड्रोजन है, हाँ। अब जरा यहाँ पे प्रोडक्ट देखिए, तो यहाँ पे क्या अभी भी आपके पास दो हाइड्रोजन है, हाँ। तो भाई रिलीज कितने हुए, रिलीज कितने हुए भाई, अभी आपके पास तीन रुपए थे, तीन रुपए थे ना, तीन हाइड्रोजन थे, तीन रुपए थे। अभी भी आपके पास दो हाइड्रोजन है, मतलब दो रुपए हैं, तो मतलब आपने खर्चा एक ही करा है, मतलब रिलीज आपने हाइड्रोजन एक ही करा है। जितने हाइड्रोजन रिलीज होंगे वही क्या है इसका एन फैक्टर, इसका एन फैक्टर क्या है, वन है, इसका एन फैक्टर वन है। और एग्जाम्पल देखो, अभी और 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 समझाता हूं, अभी और चीजें क्लियर होंगी, और चीजें क्लियर होंगी। जैसे सपोज करो, जैसे सपोज करो ये है, जैसे सपोज करो ये है, ये ये यहां पे आप ध्यान से देखो कितने हाइड्रोजन है, क्या यहाँ पे तीन हाइड्रोजन है, क्या यहाँ पे तीन हाइड्रोजन है, हाँ जी सर। यहाँ पे देखो कितने हाइड्रोजन है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, बिल्कुल सही है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है। इसका मतलब पहले बेटा तीन रुपए थे, अब बेटा एक रुपए ही है, तो कितने रिलीज करे, दो।
भाई पहले तीन हाइड्रोजन थे, अभी भी एक ही हाइड्रोजन है, तो आपने रिलीज कितने करे, दो करे ना, जितने रिलीज करोगे वही तो एन फैक्टर होगा। हाँ, तो इसका एन फैक्टर कितना, टू, इस रिएक्शन में इसका एन फैक्टर कितना, टू। तो वेरी कर रहा है, इसी में ही रिएक्शन पे डिपेंड कर रहा है, इसी में इसका वन है, इसी में इसका टू हो गया, ठीक है। रिएक्शन पे वेरी कर रहा है कि कैसे काम कर रही है रिएक्शन। जैसे यहां देखो, जैसे यहां देखो, यहां पे कितने हाइड्रोजन, तीन, यहां पे कितने हाइड्रोजन, तीन, बिल्कुल सही है। और यहाँ पे एक भी नहीं, यहाँ पे एक भी नहीं, तो क्या तीनों के तीनों हाइड्रोजन रिलीज कर दिए हैं? क्या तीनों के तीनों हाइड्रोजन रिलीज कर दिए? हाँ, जब तीनों हाइड्रोजन रिलीज कर दिए तो एन फैक्टर कितना, तीन। जितने रिलीज कर दोगे वही उसका एन फैक्टर है, वही उसका एन फैक्टर है। बिल्कुल सही है सर, ये चीज हमें समझ में, ये चीज हमें समझ में। अब और देखो, एक बार एसिड समझ में आ गया, अब देखो बेस कितना आसान है। एसिड डिफिकल्ट लगता है बच्चों को, उसके बाद चीजें हलवाए, उसके बाद चीजें हलवाए। कैसे, यहां देखो बेस कौन होता है, जो OH माइनस आयन देता है या जो H plus लेता है। हाँ, तो बेस देखो क्या है, बेस का एन फैक्टर क्या है, number of OH minus ion given और number of H plus ion taken. जैसे NaOH, बोलिए एन फैक्टर, एक OH माइनस आयन देगा तो एक। जैसे बेटा आपका मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड कितने OH माइनस आयन देगा सर, दो देगा। कितने देगा, दो देगा। तो एन फैक्टर बोलिए बेटा, एन फैक्टर बोलिए टू, टू। जैसे बेटा एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड कितने H plus, कितने OH माइनस आयन देगा, तीन, तो एन फैक्टर कितना बेटा, तीन। सत्यवचन। अब क्या यहां पे भी यही चीज होगी? अब देख यहां पे देख, अब ध्यान से देख, ध्यान से देख। अब सपोज करो आपको रिएक्शन दे दी, सपोज करो रिएक्शन दे दी, तो रिएक्शन के हिसाब से चलना पड़ेगा। कैसे, कैसे, यहां पे देख, ये है आपका, ये है आपका बेस, ठीक है। यहां पे कितने OH, यहां पे कितने OH, दो OH, यहां पे कितने OH, दो OH, बिल्कुल सही है। क्या यहां पे एक OH अभी भी है? हाँ, तो यहां पे दो OH थे, एक OH अभी भी है आपके पास, तो रिलीज कितना करा, रिलीज कितना करा, जितना रिलीज करा वही एन फैक्टर है, एन फैक्टर वन है। भाई दो रुपए थे ना, हाँ, एक रुपया अभी भी है, एक रुपया अभी भी है, तो खर्चा आपने एक रुपया ही करा है, एन फैक्टर आपका एक ही है, बिल्कुल ठीक है। अब यहां देख, यहां देख, जैसे यहां पे देख, जैसे यहां देख, यहां देख, यहां देख, यहां देख, यहां देख, जैसे ये आपके यहां पे देखो आपके दो OH है, यहाँ पे आपके क्या है, दो OH है। हाँ, अब देख यहाँ पे एक भी OH है क्या, यहाँ एक भी OH है क्या, नहीं, तो दो OH थे, दोनों के दोनों OH बाहर निकल गए, तो N factor two, N factor two. तो एन फैक्टर सेम सब्सटेंस का वेरी कर सकता है depending on reaction, depending on reaction. बोल हाँ या ना, बोल बेटा हाँ या ना, बोल बेटा हाँ या ना।
यहां देख अब, यहां देख अब, N factor for salt. Sir salt का एन फैक्टर क्या होता है? सर सॉल्ट का एन फैक्टर क्या होता है? सॉल्ट का एन फैक्टर क्या होता है? सॉल्ट का एन फैक्टर होता है उसका चार्ज। क्या? उसका चार्ज, मतलब कोई सा भी चार्ज बता दो आप, कोई सा भी चार्ज बता दो, टोटल पॉजिटिव चार्ज बता दो या टोटल नेगेटिव चार्ज बता दो, जो चार्ज आपको पसंद आए, जो चार्ज आपको पसंद आए आप वो बता दो, एन फैक्टर उसका वही रहेगा। जैसे एग्जाम्पल देख, एग्जाम्पल देख, NaCl, NaCl sodium plus one में, क्लोरीन माइनस वन में, तो यहाँ पे एन फैक्टर कितना होगा? जो चीज अच्छी लगे वो बता दो। तो प्लस वन है, वन बता दिया, वन बता दिया, वन बता दिया। एन फैक्टर बेटा केवल नंबर होता है, प्लस वन माइनस वन कुछ नहीं होता। चार्ज कितना है बेटा? वन है ना, वन है ना, वन बता दिया। जैसे यहाँ पे देख, और देख एग्जाम्पल, और देख एग्जाम्पल, जैसे सपोज करो MgCl2 कैसे एग्जिस्ट करता है? मैग्नीशियम कैसे एग्जिस्ट करता है? सर मैग्नीशियम एग्जिस्ट करता है प्लस टू में, बिल्कुल सही है। क्लोरीन कैसे एग्जिस्ट करता है? माइनस वन में, लेकिन ऐसे कितने क्लोरीन हैं? ऐसे कितने क्लोरीन हैं? सर दो क्लोरीन है, तो total negative charges minus two, total positive charges plus two, तो your N factor is what? Two. N factor is what? Two, बिल्कुल ठीक है। जैसे और देख, जैसे और देख, Al2SO4 whole thrice, suppose करिए एन फैक्टर बोलिए, एन फैक्टर बोलिए, एल्यूमिनियम किसमें एग्जिस्ट करता है? एल्यूमिनियम एग्जिस्ट करता है प्लस थ्री में, हाँ, लेकिन ऐसे कितने हैं एल्यूमिनियम? दो, तो टोटल पॉजिटिव चार्ज प्लस सिक्स, सही बात है। सल्फेट बेटा कैसे एग्जिस्ट करता है? माइनस टू में, लेकिन ऐसे कितने हैं? ऐसे कितने हैं बेटा? तीन हैं, तो टोटल नेगेटिव चार्ज माइनस सिक्स, तो एन फैक्टर कितना? छह आ गया। आप कुछ भी बता दो, पॉजिटिव बता दो, नेगेटिव बता दो, एक ही बात है, पॉजिटिव बता दो, एक नेगेटिव बता दो, एक ही बात है, ठीक है। और देखो यहाँ पे, और देखो बेटा यहाँ पे, और देखो यहाँ पे, जैसे सपोज करो K two S O four dot A L two S O four whole thrice dot twenty four H two O, बताइए एन फैक्टर कैसे करोगे, कैसे करोगे? सबसे पहले बेटा, सबसे पहले बेटा पानी को इग्नोर करो, पानी को देखना ही नहीं है, पानी को हमको देखना ही नहीं है। अब यहां देखो, अब यहां देखो, पोटेशियम किसमें एग्जिस्ट करता है? प्लस वन में। ऐसे कितने हैं? दो, तो टोटल पॉजिटिव चार्ज यहां से आ गया प्लस टू। एल्यूमिनियम किसमें एग्जिस्ट करता है? प्लस थ्री में। ऐसे कितने हैं सर? दो हैं, तो यहां से टोटल पॉजिटिव चार्ज प्लस सिक्स आ गया। तो टोटल पॉजिटिव चार्ज कितना आ गया? Plus two plus six plus eight हो गया।
बिल्कुल सही। अब माइनस चार्ज भी देख लो, बराबर आएगा, माइनस एट ही आएगा, बराबर आना ही है क्योंकि salt overall is electrically neutral. Sulphate यहाँ पे माइनस टू, यहाँ पे माइनस टू। सल्फेट, सल्फेट किसमें एग्जिस्ट करता है? माइनस टू में, लेकिन ऐसे कितने हैं? तीन। कितने हैं? तीन, तो यहाँ पे माइनस सिक्स। तो देख total negative charge minus two minus minus six minus two, तो कितना? माइनस एट। तो एन फैक्टर कितना हो गया? आठ। एन फैक्टर कितना हो गया? आठ। पानी नहीं देखना है, पानी नहीं देखना बेटा, पानी को इग्नोर कर देना, पानी को बेटा पी जाना है, पानी को बेटा पी जाना है, सही है। बताओ <clears throat> बताओ बताओ, सही है। आगे देखो, एन फैक्टर फॉर चार्ज इतना इजी है, इतना इजी है। क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है? N factor for charge is charge है। एन फैक्टर चार्ज का क्या होता है? चार्ज होता है सर। मतलब, मतलब जैसे सोडियम है, सोडियम है तो यहाँ पे N, N A plus one में एग्जिस्ट करता है, हाँ, तो एन फैक्टर कितना हो गया? प्लस वन, वन हो गया। मैग्नीशियम प्लस टू में एग्जिस्ट करता है, एन फैक्टर कितना हो गया? दो हो गया। एल्यूमिनियम प्लस थ्री में होता है, एन फैक्टर कितना हो गया? तीन हो गया। ऑक्सीजन माइनस टू में करता है तो एन फैक्टर कितना हो गया? दो हो गया। जो चार्ज है माइनस टू है ना, माइनस टू है ना, तो माइनस प्लस कुछ नहीं होता है एन फैक्टर में। चार्ज बोलो, दो नेगेटिव चार्ज है, दो लिख दिया, ठीक है। एन थ्री माइनस, तो यहाँ पे एन फैक्टर कितना होता है बेटा? तीन होता है। सी एल माइनस, यहाँ पे एन फैक्टर कितना होता है बेटा? वन होता है, समझे। और सेम आपका एलिमेंट का है, सेम आपका एलिमेंट का है। एलिमेंट का एन फैक्टर क्या होता है? उसकी वैलेंसी, उसकी वैलेंसी। जैसे सोडियम किसमें एग्जिस्ट करता है? प्लस वन में, तो उसकी वैलेंसी कितनी है? वन, तो एन फैक्टर कितना हो गया? वन हो गया। मैग्नीशियम किसमें एग्जिस्ट करता है? प्लस टू में, तो उसकी वैलेंसी कितनी है? दो, तो दो हो गया। एल्यूमिनियम की तीन, तो तीन हो गया, सेम है। क्लोरीन किसमें एग्जिस्ट करता है? माइनस वन में, तो वैलेंसी कितनी है? वन, माइनस वन मत लिख देना भाई। नाइट्रोजन की वैलेंसी कितनी होती है? तीन, तो तीन। ऑक्सीजन की कितनी होती है बेटा? दो, तो दो, समझे। अब है ये चीज खिलाड़ी, अब ये चीज खिलाड़ी, अब इसको बड़े ध्यान से समझना क्योंकि ये अब आपकी आगे तक आएगी। हाँ, टाइट्रेशन वाइट्रेशन भी जब हम पढ़ेंगे तो ये आप लोगों का आएगा, तो इसको थोड़ा सा, थोड़ा सा इसको ध्यान से समझे, थोड़ा सा इसको ध्यान से समझे। N factor for reaction, reaction के लिए एन फैक्टर क्या होता है, ध्यान यहां लगाना, ध्यान यहां लगाना, ध्यान यहां लगाना। क्या होता है?
सबसे पहले देखो ये दे रखा है, फॉर्मूला दे रखा है, फॉर्मूला दे रखा है, क्या दे रखा है, क्या दे रखा है, क्या दे रखा है, सम्मेशन, सम्मेशन, सम्मेशन मतलब एडिशन, ठीक है। क्या है, change in oxidation number into number of atoms. Formula है, फॉर्मूला, फॉर्मूला, फॉर्मूला होता है बेटा, उसको छोड़ो, है ना। अभी हम लोग अप्लाई करना सीखेंगे तो धीरे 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 समझ में आएगा। क्या है, change in oxidation number into number of atoms. इसको अप्लाई करना सीखते हैं, इसको अप्लाई करना सीखते हैं, फिर हम लोग धीरे धीरे समझेंगे। जैसे K M N O four, K M N O four में मैंगनीज किसमें एग्जिस्ट करता है, manganese exist in plus seven. Manganese किसमें एग्जिस्ट करता है, प्लस सेवन में, ये निकाल लेना, ठीक है। K M N O four आप लोगों का तीनों मीडियम में काम करता है। सबसे पहले एसिडिक मीडियम में भी करता है, न्यूट्रल में भी करता है, बेसिक में भी करता है। अब करता है तो कैसे करता है, K M N O four acidic medium में कहां जाता है, एसिडिक मीडियम में जाता है प्लस टू में। क्या मुझे याद रखना है? हाँ, ये याद रखना है। न्यूट्रल में जाता है एम एन प्लस फोर में और बेसिक में जाता है प्लस सिक्स में। क्या ये चीजें याद रखनी है? सबसे पहले बात तो ये चीज हमें याद होनी चाहिए कि K M N O four कौन कौन से मीडियम में कैसे बिहेव करता है। अब इसके हम लोगों को एन फैक्टर पता होने चाहिए, इसके एन फैक्टर हमें पता होने चाहिए। निकाल लेते हैं, कैसे निकालोगे, देखो कैसे निकालोगे। देखो प्लस सेवन था, हाँ, प्लस टू में गया, हाँ, कितने का चेंज, पांच का, चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर पांच का, बिल्कुल सही, into multiply it with by number of atoms. अब यहां पे देखिए मैंगनीज के कितने एटम हैं, मैंगनीज के कितने एटम है, एक, तो इनटू वन कर दो, तो यह आ गया एन फैक्टर कितना आ गया, पांच, ठीक है। अब यहां देख, यहां देख इसका एन फैक्टर निकालिए, तो यहां देख प्लस सेवन में था, हाँ, प्लस फोर में गया, तो कितने का चेंज, तीन का चेंज, कितने का चेंज, तीन का चेंज। नंबर ऑफ एटम देख मैंगनीज के कितने हैं, वन, तो वन, तो एन फैक्टर कितना आया, तीन, एन फैक्टर कितना आया, तीन। अब यहां देख, यहां देख एन फैक्टर किसमें है, प्लस सेवन में, कहां गया, प्लस सिक्स में, कितने का चेंज, एक का चेंज। नंबर ऑफ एटम्स हमेशा रिएक्टेंट में देखना, नंबर ऑफ एटम्स हमेशा रिएक्टेंट में देखना। मैंगनीज का एटम तो चेंज एक का, एटम भी एक के, तो एन फैक्टर आ गया वन, ठीक है, ठीक है। अब यहां देख एक और चीज देख, एक और चीज देख, K two C R two O seven, यहाँ पे क्रोमियम किसमें है बेटा, प्लस सिक्स में। अब देखो K two C R two O seven तीनों मीडियम में काम नहीं करता है। सबसे पहली बात तो ये समझो, ये सिर्फ और सिर्फ एसिडिक मीडियम में काम करता है, ठीक है। और किसमें जाता है, it goes in plus three oxidation state, plus three oxidation state. अब यहां पे देखना एन फैक्टर निकाल रहा हूं, अब देख कैसे निकालूंगा, देख कैसे निकालूंगा। प्लस सिक्स में था, हाँ, प्लस थ्री में गया, हाँ, कितने का चेंज, फटाफट बोल चेंज कितने का, तीन का, तीन का, इनटू नंबर ऑफ एटम्स। देख यहाँ पे क्रोमियम के कितने एटम हैं, देख यहाँ पे क्रोमियम के कितने एटम हैं, दो एटम है, तो इनटू टू, तो कितना आ गया एन फैक्टर, छह।
कितना आ गया एन फैक्टर? छह। समझे समझे। अब एक और एग्जाम्पल देख, एक और एग्जाम्पल देख इसका। अब यहाँ पे देखना बड़े ध्यान से, यहाँ पे देखना बड़े ध्यान से, यहाँ पे कॉपर प्लस वन में है, सल्फर माइनस टू में, यहाँ पे प्लस फोर में है सल्फर, यहाँ पे प्लस टू में। मैंने ऑक्सीडेशन स्टेट सबकी लिख दी। अब ध्यान से लगाना, अब ध्यान यहाँ लगाना, यहाँ पे और चीजें चेंज होने वाली है, यहाँ पे और चीजें चेंज होने वाली है। अब यहाँ पे देख, यहाँ पे देख, सबसे पहले आप देखो कॉपर को, सबसे पहले देखो आप कॉपर को, ठीक है। तो क्या कॉपर प्लस वन में था? हाँ। क्या कॉपर प्लस टू में गया है? हाँ। तो यहाँ पे ऑक्सीडेशन नंबर, यहाँ पे आप लोग एन फैक्टर निकालो कॉपर का, कहाँ पे फोकस है? कॉपर में। मुझे ये बताओ, मुझे ये बताओ प्लस वन में था? हाँ। कहाँ गया? प्लस टू में। तो कितने का चेंज, कितने का चेंज? एक का change, into number of atoms. तो कॉपर के यहाँ पे कितने एटम हैं? यहाँ पे कॉपर के कितने एटम हैं? दो एटम है, तो इंटू टू कर दो, तो ये टू आ गया। हाँ, अब यहाँ पे सल्फर भी चेंज कर रहा है, सल्फर चेंज कर रहा है, तो यहाँ पे देख सल्फर के लिए भी लिखो, सल्फर के लिए भी लिखो भाई, सल्फर के लिए भी लिखो। माइनस टू से जा रहा है प्लस फोर, कितने का चेंज? प्लस छह का चेंज, प्लस छह का चेंज, माइनस टू से प्लस फोर जा रहा है, छह का change, into number of sulphur atoms, कितने हैं सल्फर एटम्स? इंटू वन, तो यहां से एन फैक्टर कितना आया? सिक्स। अब आपको क्या था, देख फॉर्मूले में क्या था, देख फॉर्मूले में क्या था, फॉर्मूले में सबमिशन था, ये था ना भाई सबमिशन, सबमिशन का मतलब क्या? एडिशन। तो आप दोनों को ऐड करोगे तो जो टोटल एन फैक्टर आएगा वो आएगा टू प्लस सिक्स एट, आपका टोटल एन फैक्टर आएगा, एट आपका टोटल एन फैक्टर आएगा। सही, सही या नहीं, सही या नहीं, सही या नहीं? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अब देख यहाँ पे एक और चीज देखेंगे, अब यहाँ पे देखो एक और चीज अभी आएंगे, अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी खत्म नहीं हुआ है। जो आपका एन फैक्टर है रिएक्शंस का वो आएगा अभी, देखो और, और चीज आप लोग सीखो। सबसे पहले ये देखो डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। <clears throat> डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन क्या होती है? डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन वो होती है जहां पे सेम एलिमेंट ऑक्सीडाइज्ड हो एंड रिड्यूस्ड हो साइमल्टेनियसली। जब सेम एलिमेंट का ऑक्सीडेशन होता है और सेम एलिमेंट का रिडक्शन होता है साइमल्टेनियसली, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं? डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है। एन फैक्टर कैसे निकालते हैं? ये रहा फॉर्मूला एन फैक्टर का, ये केवल डिस्प्रोपोर्शनेशन का, अभी अप्लाई करना सिखाता हूं आपको, अप्लाई करना सिखाता हूं, अभी रुक जाओ। एन फैक्टर का ये फॉर्मूला क्या है? N one N two N two upon N one plus N two. अभी बताता हूं आपको एन वन एन टू क्या है, रुक जाओ, अभी बताता हूं आपको एन वन एन टू क्या है। यहाँ पे देखो, पहले सबसे पहले ये देखो, पहले तो पहचानो कि रिएक्शन डिस्प्रोपोर्शनेशन है या नहीं है। तो ये देखो, ये आपको रिएक्शन दे रखी है, ठीक है। क्लोरीन है, NaOH है, कोल्ड एंड डाइल्यूट कंडीशंस में, ये जा रहा है NaCl and NaClO, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे, यहाँ पे जीरो में क्लोरीन, यहाँ पे माइनस वन में, यहाँ पे प्लस वन में। अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से।
यहां पे क्लोरीन जीरो में था और गया माइनस वन में, तो मुझे बताओ क्या यहां पे रिडक्शन हो रहा है? मुझे बताइए क्या यहां पे रिडक्शन हो रहा है? जीरो से माइनस वन जा रहा है, जीरो से माइनस वन जा रहा है, तो क्या यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है? हाँ जी सर। तो सपोज करो इसका एन फैक्टर मैं बोल देता हूँ एन वन, कुछ भी बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं एन वन। जरा निकालना, जरा निकालना, कैसे निकालोगे? मेरे को ये बता, जीरो से अगर माइनस वन जा रहे हो तो कितने का चेंज है? जीरो से माइनस वन जा रहे हो कितने का चेंज है? एक का चेंज है, एक का चेंज है। N two, number of atoms, number of atoms हमेशा रिएक्टेंट के लिया करो, नंबर ऑफ एटम्स हमेशा रिएक्टेंट के लिया करो। कितने हैं नंबर ऑफ एटम्स? दो हैं, तो इन टू टू, तो एन वन आ गया टू, एन वन आ गया टू। हाँ जी सर। अब मुझे ये बताइए, अब मुझे ये बताइए कि यहां से ये ये इधर भी तो जा रहा है, इधर भी तो जा रहा है, जीरो से कहां जा रहा है? प्लस वन, जीरो से कहां जा रहा है बेटा? प्लस वन। तो क्या ये ऑक्सीडेशन है? क्या ये ऑक्सीडेशन है? क्या ये ऑक्सीडेशन है? यहां का एन फैक्टर बोल देते हैं एन टू, जरा निकालना एन टू, जरा निकालना एन टू। तो जीरो से जा रहे हो प्लस वन, तो यहां पे देखो चेंज कितने का? एक का। चेंज कितने का? एक का। N two number of atom chlorine के फाइंड करो, क्लोरीन के फाइंड करो नंबर ऑफ एटम, तो एन टू टू, तो यहाँ पे क्या आ गया? एन एन टू भी कितना आ गया? टू आ गया। एन वन भी कितना आ गया? टू, टू आ गया। फॉर्मूला लगा दे, फॉर्मूला लगा दे, total N factor N one N two N two upon N one plus N two. तो यहाँ पे देखो two into two upon two plus two, तो एन फैक्टर कितना आ गया? वन आ गया। लेकिन ये केवल डिस्प्रोपोर्शनेशन के लिए लगाना, और ये डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन है क्यों? क्योंकि सेम एलिमेंट कौन? Chlorine, same element chlorine, chlorine का ही ऑक्सीडेशन हो रहा है और क्लोरीन का ही रिडक्शन हो रहा है। सेम एलिमेंट का ऑक्सीडेशन हो, सेम एलिमेंट का रिडक्शन हो, तो ये फॉर्मूला लगाना है, तो ये फॉर्मूला लगाना है, ठीक है। जैसे ये, जैसे ये सवाल करना जरा, करना जरा, करना जरा, एक और सवाल करेंगे ना बेटा, एक और सवाल करेंगे, zero minus one plus five, चलो एक और सवाल करेंगे, करिए, अप्लाई करो, अप्लाई करो यार, अप्लाई करना सीखो। जीरो से जा रहा है सबसे पहले माइनस वन, तो यहां पे क्या है? रिडक्शन, तो इसको बोल दो एन वन, इसको बोल दो एन वन। अब सीधा सीधा एन वन निकाल, जीरो से जा रहे हो माइनस वन, कितने का चेंज? एक का चेंज। नंबर ऑफ एटम्स देख कितने क्लोरीन है, देख कितने क्लोरीन है, दो, तो नंबर ऑफ एटम्स टू, तो एन वन कितना है? टू है, एन वन कितना है? टू है। अब यहां देख, यहां देख, जीरो से जा रहे हो प्लस फाइव, तो ये क्या है बेटा? रिडक्शन।
ये क्या है बेटा, रिडक्शन N2 बोल दे इसको। अब जीरो से अगर प्लस फाइव जा रहे हो तो कितने का चेंज है भाई, पांच का चेंज है। कितने का चेंज है, पांच का चेंज है। और नंबर ऑफ एटम्स बोल दो, तो N2 to, तो N2 कितना आ गया, दस। अब लगा दे फॉर्मूले यार, फॉर्मूले लगा दे बेटा एन फैक्टर का, N one N two N two upon N one plus N two. तो यहाँ पे देखो two into ten upon two plus ten, तो twenty by twelve which is five by three, five by three बोलिए, फाइव बाय थ्री आया ना। हम्म हम्म ऑक्सीडेशन को आपने रिडक्शन लिख दिया। हाँ बेटा कोई बात नहीं बेटा, मैंने बताया था ना आपको सुसंगति कुसंगति, मैंने बताया था ना आपको सुसंगति कुसंगति, है ना। ऑक्सीडेशन लिख दिया बेटा, कोई दिक्कत की बात नहीं बेटा। ही, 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 है? कोई बात नहीं बेटा, इसमें क्या हो गया, सुसंगति कुसंगति बताया था ना मैंने आपको, ऐसे माफ कर दिया करो मेरे को यार, कभी कभी मिस्टेक हो गया था बेटा, है ना, गलती से ही मिस्टेक करता हूँ यार मैं, जानबूझ के नहीं करता हूँ ना, गलती से मिस्टेक करता हूँ, ठीक है, गलती से मिस्टेक करता हूँ, ठीक है। हाँ भावनाएं समझो यार, भावनाएं समझो। सर भावना कौन है, अरे फीलिंग्स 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 बेटा, फीलिंग्स हैं। ये हनी वनी क्या चल रहा है बेटा, honey bee sir best friend honey bee, अच्छा अच्छा हनी बी बोल रहे हो क्या, फिर ठीक है, फिर ठीक है, फिर ठीक है बेटा, फिर कोई बात नहीं है ना, फिर फिर कोई दिक्कत की बात नहीं। आ जाओ बेटा, हनी बी तो ठीक ही है ना यार, है ना। अब यहाँ पे आइए बेटा, इक्विवेलेंट वेट, ठीक है बेटा, इक्विवेलेंट वेट। अब देखो इक्विवेलेंट वेट की बड़े ही अंग्रेजी भाषा में डेफिनेशन ये लिख रखी है, अंग्रेजी भाषा में ये डेफिनेशन लिख रखी है, ठीक है, है ना। क्या लिख रखी है पढ़ लेते हैं, उसके बाद उसके बाद हम तो अपनी तरफ से सॉल्व करते हैं बेटा, लेकिन पढ़ तो लेते हैं। क्या बोल रहा है, equivalent weight, all right, it's Angrezi, so we will we will we will read it in Angrezi, all right. So equivalent weight of a substance is the weight is the weight which combines or replaces 1 gram of hydrogen with 8 gram of oxygen or 35.5 gram of chlorine. This is this is the Angrezi definition of equivalent weight. अब भाई अब भाई आपको मैं समझाता हूँ बेटा देसी डेफिनेशन का है, है ना। देसी डेफिनेशन कहाँ है बेटा इक्विवेलेंट वेट की, देसी डेफिनेशन कहाँ है बेटा इक्विवेलेंट वेट की, देसी डेफिनेशन बेटा होती है equivalent weight equals to molar mass, molar mass upon N factor.
Molar mass upon N factor होता है बेटा आपका इक्विवेलेंट वेट। अब बताओ क्या मोलर मास हमें निकालना आता है, मुझे बताइए क्या हमें मोलर मास निकालना आता है? मोलर कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं हम, मोलर मास हमें निकालना आता है। एन फैक्टर बेटा आज हमने सीख लिया, तो इक्विवेलेंट वेट तो आता है हमें, इक्विवेलेंट वेट तो आता है हमें, बिल्कुल आता है, बिल्कुल आता है। कैसे? यहाँ पे देख, जैसे जैसे यहाँ देख, जैसे यहाँ देख, H two S O four, H two S O four, इसका अगर हमें इक्विवेलेंट वेट निकालना है तो कैसे निकालोगे? मोलर मास बता इसका, मोलर मास बता बेटा। H two S O four का मोलर मास होता है 98। एन फैक्टर बोल, आज ही सीखा है, देख देख कैसे पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है तेरा, देख यहां देख है H two S O four, N factor कितना है बेटा, आज ही पढ़ा ना बेटा, एसिड है, कितने H plus देगा, दो देगा, तो एन फैक्टर कितना है बेटा, दो, तो दो से डिवाइड कर दो, कितना आ गया 49, कितना आ गया 49, ठीक है। अब यहां देख NaCl, NaCl, तो यहां पे देख it is plus one, it is minus one, salt है ना, सॉल्ट है, तो इसका एन फैक्टर कितना, एक, तो इक्विवेलेंट वेट बोल, मोलर मास, मोलर मास कितना होता है 58.5, निकाल लेना, एन फैक्टर 1, तो कितना आ गया 58.5। हम्म हम्म यहाँ पे देखो बेटा H2O, यहाँ पे देखो बेटा H2O, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे सुनना ध्यान से, सुनना ध्यान से, हाइड्रोजन प्लस वन में करता है, लेकिन ऐसे कितने हाइड्रोजन है, दो, तो यहाँ पे total positive charge plus two, oxygen पे चार्ज कितना माइनस टू, तो एन फैक्टर कितना आ गया बेटा, टोटल पॉजिटिव चार्ज बता दो या टोटल नेगेटिव बता दो, तो दो आ गया। हाँ, इक्विवेलेंट वेट बोल, मोलर मास बेटा 18, एन फैक्टर दो, कितना आ गया 9। हम्म ना माने, ना माने, हाँ ना माने, या ये करो बेटा, यहां पे देखो बेटा कितने H plus release करेगा, तीन, तो एन फैक्टर कितना है बेटा तीन, तो इक्विवेलेंट वेट कितना, मोलर मास, मोलर मास इसका भी 98 आएगा, मोलर मास इसका भी 98 आएगा, एन फैक्टर कितना तीन, तो molar mass upon N factor, molar mass upon N factor, ठीक है। ना माने, ना माने, यहाँ देखो अब एलिमेंट है, एलिमेंट की आ, जो ऑक्सीडेशन नंबर है या फिर जो उसका एन फैक्टर है वो कितना होता है, उसकी वैलेंसी, वैलेंसी कितनी है वन, तो इसका इक्विवेलेंट वेट कितना हो जाएगा, molar mass 23, N factor 1, ठीक है, ठीक है। अब यहां देखो समझ में आ गया सर, ये चीज समझ में आ गया। अब ट्रिक बता दूंगे एक, ओ भाई साहब ट्रिक बता दूंगे, ट्रिक बता दूंगे एक ट्रिक बता दूं। अच्छा चलो पहले ये भी देख लो, ये भी देख लो बेटा, ये भी देख लो जरा, बताओ इसका एन फैक्टर। आप तो मेरे को एन फैक्टर बताइए पहले इसका, आप मेरे को एन फैक्टर बताइए इसका, आप मेरे को इसका एन फैक्टर बताइए पहले।
हम्म, यहाँ पे देख कितने H प्लस है, तीन है। यहाँ पे कितने हैं, एक है। तो भाई पहले तीन रुपए थे, एक रुपया अभी भी है, तो खर्च कितने करे, दो। पहले तीन H प्लस थे, एक अभी भी है, तो रिलीज कितने करे, दो। तो एन फैक्टर बोल, एन फैक्टर टू। अब रिएक्शन आ गई भाई, अब तीन मत बोलो, रिएक्शन आ गई तो रिएक्शन के हिसाब से चलेंगे। अब तीन ना बोलो बेटा, तीन ना बोलो, रिएक्शन आ गई तो रिएक्शन के हिसाब से चलेंगे। एन फैक्टर कितना है, टू है, तो इक्विवेलेंट वेट कितना, मोलर मास 98 डिवाइडेड बाय 2 कितना, 49। समझे? तीन मत बोलो। देखो कंफ्यूजन, देखो आपको कहां कंफ्यूजन हो रहा है मैं बताता हूं। यहां देखो, यहां देखो, जैसे आप जो बच्चे तीन बोल रहे हैं वो क्यों बोल रहे हैं, देखो मेरी बात समझो, मेरी बात सुनो। अगर आपको नॉर्मली H3PO4 लिख देता है, सिंपली आपको H3PO4 लिख देता है, तो इसका एन फैक्टर कितना होगा, तीन होगा, जो कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू है। तीन होता है इसका मैक्सिमम वैल्यू, हाँ, तो इसका एन फैक्टर तीन। अगर आपको रिएक्शन दे देता है तो आपको रिएक्शन के हिसाब से चलना होता है, फिर आप मैक्सिमम वैल्यू नहीं बोल सकते हो, फिर आप मैक्सिमम वैल्यू नहीं बोल सकते हो। अगर रिएक्शन नहीं दे रखी है तो, तो आप मैक्सिमम वैल्यू बोलिए, बिंदास तीन बोलिए, बिल्कुल सही है। लेकिन अगर रिएक्शन दे दी है तो आप लोग बेटा रिएक्शन के हिसाब से चलोगे, रिएक्शन के हिसाब से चलोगे, ठीक है, ठीक है बेटा, ठीक है बेटा। चलो अब ट्रिक बता दें या नहीं बता दें? सर बता दो सर, अरे बता दो सर, ऐसा मत करो सर, प्लीज सर ट्रिक बता दो सर, भाई को, भाई को सर ट्रिक बता दो, भाई को ट्रिक बताएंगे बेटा, भाई को ट्रिक बताएंगे। अच्छा ट्रिक क्या है? ट्रिक बेटा ये है कि इक्विवेलेंट वेट हाइड्रोजन का कितना होता है, वन होता है। अब देख ट्रिक है तो मेरी बात मानेगा ना, माने ना माने, भाई की बात माने या नहीं माने, माने ना, मान। इक्विवेलेंट वेट हाइड्रोजन का कितना होता है, वन होता है। ऑक्सीजन का कितना होता है, आठ होता है। क्लोरीन का कितना होता है, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव होता है, ठीक है। ये चीज माननी, ये चीज सर माने माने बिल्कुल माने। अब यहां देख, अब यहां देख, अगर आपको इक्विवेलेंट वेट बोला है H2O का, अब अगर आपको इक्विवेलेंट वेट बोला है H2O का, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको बेटा तोड़ सकते हैं। कैसे तोड़ सकते हैं? अब H2O बेटा किस किस से बना है सर, हाइड्रोजन से, हाइड्रोजन से बना है और ऑक्सीजन से बना है। तो इक्विवेलेंट वेट H2O का हम लोग कैसे लिख सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं equivalent weight of hydrogen plus equivalent weight of oxygen, ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहां पे इक्विवेलेंट वेट हाइड्रोजन का वन, ऑक्सीजन का आठ, तो कितना आ गया, नौ आ गया, बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे एक बात आप लोगों को बेटा डाइजेस्ट करनी पड़ेगी। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपके कितने हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन है। तो सर क्या इसको मैं दो से मल्टीप्लाई करूं क्या? नहीं, कोई आवश्यकता नहीं। इक्विवेलेंट में हमको नंबर ऑफ एटम्स गिनने की कोई जरूरत नहीं होती। जैसे यहाँ पे दो है तो ऐसा नहीं है कि मैं इसको दो से मल्टीप्लाई करूं, कोई जरूरत नहीं, कोई जरूरत नहीं, केवल ई एच और ई ओ लिख दिया, ठीक है। जैसे यहां देखा, जैसे यहाँ देख, यहाँ देख, यहाँ रुक जा बेटा, यहाँ रुक जा, रुक जा। जैसे सपोज कर इक्विवेलेंट वेट आपको बताना है H two S O four का। अब देख क्या equivalent weight of H two S O four है ना, सल्फ्यूरिक एसिड, ये किस किस से बना हुआ है? क्या इसको मैं ऐसे तोड़ सकता हूं, equivalent weight of hydrogen plus equivalent weight of sulphate. इस चाहूं तो सल्फेट को भी और तोड़ सकता हूं, लेकिन मैंने क्या लिख दिया, सल्फेट लिख दिया। लिख सकता हूं ना, लिख सकता हूं। हाइड्रोजन का इक्विवेलेंट वेट एक। अब मुझे बता सल्फेट का कैसे लिखोगे इक्विवेलेंट वेट? इक्विवेलेंट वेट का फॉर्मूला होता है molar mass upon N factor. Molar mass sulphate का 96 मेरे से ले लो, इसका एन फैक्टर बोलिए, चार्ज है, चार्ज स्पीशी है, तो इसका एन फैक्टर कितना, चार्ज कितना चार्ज है, दो, तो दो दो, तो ये कितना आ गया, 49 आ गया। ये क्यों बताइए सर ट्रिक, ये क्यों बताइए ट्रिक, ये पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए बताइए मैंने, एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए बताइए। कैसे, इस क्वेश्चन के लिए, इस क्वेश्चन को करेंगे और इस ट्रिक को हम लोग अच्छी तरीके से इंप्लीमेंट करना सीख लेंगे। पहले यहाँ पे देख, पहले यहाँ पे देख, एक बार ट्रिक देखो, ट्रिक देखो, ट्रिक देखो, ट्रिक देखो, ट्रिक देखो, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है। मेरी बात सुनो पहले, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, क्या बोल रहा है भाई साहब? बोल रहे हैं equivalent weight of metal oxide is twenty. ठीक है सर, कैलकुलेट, कैलकुलेट, चलो पहले पहले ये पहले पहले यही सुनो, पहले बस इतना से ही पढ़ो। Equivalent weight of metal metal oxide is twenty. ठीक है, तो मेरी बात सुन ध्यान से, मेरी बात ध्यान से सुन। क्या मैं ये बोल सकता हूं इक्विवेलेंट वेट मेटल के ऑक्साइड का, अगर मैं इसको तोड़ूं, जो मैं अभी अभी ट्रिक सीख के आया, तो इक्विवेलेंट वेट मेटल के ऑक्साइड का क्या मैं ये लिख सकता हूं, equivalent weight of metal plus equivalent weight of oxygen. मुझे बताओ क्या मैं ये तोड़ सकता हूं या नहीं तोड़ सकता? मिसमैच हो गया बेटा, ठीक कर देंगे, मिसमैच हो गया बेटा, ठीक कर देंगे। आ जाओ बेटा, ठीक कर दिया, आ जाओ बेटा, आ जाओ बेटा, ठीक कर दिया। इसमें क्या हो गया, इसमें क्या कर दिया, यहाँ पे देखो, यहाँ पे आ जाओ बेटा, यहाँ पे आ जाओ बेटा, ठीक कर दिया। यहाँ पे देखो, मुझे बताओ क्या हम ये बोल सकते हैं equivalent weight of metal oxide is equal to equivalent weight of metal plus equivalent weight of oxygen? क्या मैं तोड़ सकता हूं? बिल्कुल तोड़ सकता हूं। इक्विवेलेंट वेट मेटल ऑक्साइड का मुझे सवाल में कितना दे रखा है, बीस दे रखा है। इक्विवेलेंट वेट मेटल का नहीं पता, ऑक्सीजन का कितना होता है, आठ, तो क्या इक्विवेलेंट वेट मेटल का बारह आ चुका है? मुझे बताओ, यहां तक किसी को समस्या है तो बोलिए, यहां तक किसी को समस्या है तो बोलिए। यहां तक तो सर कोई समस्या नहीं। अब सवाल देख आगे क्या पढ़ रहा है। सवाल बोल रहा है calculate equivalent weight of metal chloride, metal sulphate, metal phosphate. सही बात है। अब यहां देख, अब यहां देख, अगर आपको इक्विवेलेंट वेट निकालना है मेटल के क्लोराइड का, तो क्या मैं ये लिखूंगा equivalent weight of metal plus equivalent weight of chloride या क्लोरीन, ऐसे लिखूंगा।
अरे तोड़ देना, equivalent weight of metal chloride क्या लिख सकता हूँ, इक्विवेलेंट वेट ऑफ मेटल और equivalent weight of chlorine. Metal का कितना निकाला 12, क्लोरीन का कितना 35.5, ठीक है, तो कितना आ गया 47.5। यहां देख equivalent weight of metal sulphate, तो क्या बोलेंगे हम इसे, equivalent weight of metal plus equivalent weight of sulphate, ये बोलेंगे SO4 2 minus. यहां देखो एक बार, यहां देखिए इक्विवेलेंट वेट मेटल का कितना 12, सल्फेट का कैसे निकालोगे, molar mass by N factor, molar mass by N factor, sulphate molar mass कितना बेटा 96, एन फैक्टर इसका चार्ज कितना है 2 माइनस 2 से डिवाइड कर दो। यहां देख, एक और देख, एक और देख, इक्विवेलेंट वेट मेटल फॉस्फेट पूछा है, फॉस्फेट पूछा है, क्या लिखो, equivalent weight of metal plus equivalent weight of phosphate. Phosphate होता है PO4 3 minus. Metal का कितना 12, फॉस्फेट का कैसे निकालोगे, molar mass by N factor, इसका मोलर मास कितना 95, एन फैक्टर कितना, जितना चार्ज है, कितना चार्ज है 3, तो 3 से डिवाइड कर दे। बताओ बताओ बताइए, बताओ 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 बताओ, आप बताओ, क्या ये ट्रिक समझ में आ गई है, क्या ये ट्रिक समझ में आ गई है, मुझे बताइए, क्या ये ट्रिक समझ में आ गई है? हाँ ट्रिक समझ में आ गई है, बताइए क्या ये ट्रिक समझ में आ गई है, क्या ये ट्रिक समझ में आ गई है? हम्म, सही है, सही है। अब देखो ये सारी चीजें हम लोग क्यों पढ़ रहे थे, ये सारी चीजें हम लोग, ये सारी चीजें हम लोग एक ही, एक ही खिलाड़ी के लिए पढ़ रहे थे, क्या नॉर्मेलिटी के लिए। देखो नॉर्मेलिटी हम लोग मोल कॉन्सेप्ट में नहीं पढ़ पाए थे, मोल कॉन्सेप्ट में हम लोगों ने कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स पढ़ी थी क्या? मोल कॉन्सेप्ट में हम लोगों ने कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स पढ़ी थी? हाँ, बहुत सारे कॉन्सेंट्रेशन टर्म पढ़ी थी हम लोगों ने, molarity, molality, mole fraction, percentage volume by volume, percentage weight by weight, ये सारी चीजें पढ़ी थी। लेकिन वहां पे हम लोगों ने नॉर्मेलिटी नहीं पढ़ी थी। तो नॉर्मेलिटी यहाँ पे देखिए क्या फॉर्मूला है उसका, देखो क्या फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला है। नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला होता है number of gram equivalent, number of gram equivalent upon volume of solution in litre. बिल्कुल सही है। और अगर यहाँ पे एमएल में होता है तो अपन हजार से मल्टीप्लाई कर देते, मोलैरिटी में भी यही कर देते अपन। हाँ, अब सवाल ये आता है कि sir number of gram equivalent, sir ये एक नया टर्म है, मुझे तो नहीं पता सर ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं। तो यहाँ पे देखो लिखा है ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं, given weight upon equivalent weight, और इक्विवेलेंट वेट अभी अभी मैंने सीख लिया molar mass upon N factor. तो मेरी बात सुन, मेरी बात सुन, है ना, आज की क्लास से पहले मेरे को एन फैक्टर नहीं आता था, है ना, लेकिन आज तो आता है मुझे, अब तो मैंने एन फैक्टर पढ़ लिया। अगर मुझे एन फैक्टर आता है तो क्या मैं इक्विवेलेंट मास निकाल सकता हूं? भाई मोलर मास तो आता ही है, एन फैक्टर से डिवाइड कर दूं मुझे इक्विवेलेंट मास आता है। मुझे अगर इक्विवेलेंट मास आ गया तो क्या मैं ग्राम इक्विवेलेंट निकाल सकता हूं? तो भाई गिवन वेट तो सवाल में दे रखा होगा, इक्विवेलेंट वेट से डिवाइड कर दूं। हाँ, और अगर मेरे को देख, और अगर मेरे को ग्राम इक्विवेलेंट आ गया तो ग्राम इक्विवेलेंट मैं यहाँ पे इसके न्यूमरेटर में रखूंगा, बिल्कुल सही है। वॉल्यूम मुझे दे रखी होगी तो मेरे को नॉर्मेलिटी आ जाएगी, मेरे को नॉर्मेलिटी आ जाएगी। तो सारी चीजें कहां अटकी हुई थी? एन फैक्टर। हम लोगों ने मोल कॉन्सेप्ट में एन फैक्टर नहीं सीखा था, क्यों? क्योंकि redox reaction में पढ़ाया जाता है। आज हमें एन फैक्टर आता है तो मुझे नॉर्मेलिटी भी निकालने आती है, नॉर्मेलिटी भी निकालने आती है। अभी कराता हूँ, सवाल करवाता हूँ आप लोग, ठीक है। सवाल से पहले बेटा रिश्ते ले लो कुछ, है ना, रिश्ते ले लो बेटा, कुछ रिश्ते ले लो। क्या रिश्ता है सर, क्या रिश्ता है? Normality equals to molarity into N factor, ये है रिश्ता एक, तो एक रिश्ता बेटा ये है, देखो एक रिश्ता ये है, normality equals to molarity into N factor, एक तो रिश्ता ये है, ठीक है। और एक रिश्ता है gram equivalent equals to moles into N factor, ठीक है, gram equivalent equals to moles into N factor, ये दो रिश्ते हैं, ठीक है, ये दो रिश्ते हैं। सवाल करते हैं बेटा, सवाल करते हैं, सवाल करो, उसके बाद हम लोग चर्चा करते हैं आगे, उसके बाद हम लोग चर्चा करते हैं आगे। करें सवाल करेंगे बेटा, सवाल करेंगे। ये रिश्ता क्या कहलाता है बेटा? हाँ करिए बेटा, क्या बोल रहा है? Calculate normality of 4.9 gram of H2SO4 and 250 ml of solution, ठीक है, ठीक है। मैं पता है किस तरीके से लिखाता हूँ नॉर्मेलिटी, मैं तो मोलैरिटी निकालूंगा पहले। क्यों? क्योंकि मुझे पता है अगर मैंने मोलैरिटी निकाल दी, एन फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया तो नॉर्मेलिटी अपने आप आ जाएगी, सही। तो मैं तो मोलैरिटी निकालूंगा पहले। कैसे निकालूंगा मोलैरिटी निकालने के लिए? सबसे पहले मैं मोल्स निकालूंगा। कैसे निकालूंगा? Given mass 4.9, molar mass 98, तो मोल्स कितना आ गया? 1/20, बिल्कुल सही है। मोलैरिटी बताओ, मोलैरिटी बताओ, मोल्स अपॉन वॉल्यूम, वॉल्यूम कितनी है? 250 ml है, तो 1000 से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे काटा पीड़ी कर दो, कितना आ गया? एक बटे पांच, एक बटे पांच, सही है। ये नॉर्म, ये मोलैरिटी आई है, और अगर आपको नॉर्मेलिटी निकालनी है तो that is molarity into N factor. Molarity is one by five, N factor is two, which is two by five, two by five. Answer आ गया टू बाय फाइव, आंसर आ गया टू बाय फाइव। सही है, सही है, सही है। चलो एक और करो। Hydrated oxalic acid, hydrated oxalic acid, hydrated oxalic acid. देखो ऑक्सैलिक एसिड ये होता है, ऑक्सैलिक एसिड ये होता है, H C O H, sorry हाँ मतलब C O H, C O H ऐसे होता है, ठीक है। और हाइड्रेटेड बोल रहा है तो यहाँ पे देखो इसका फॉर्मूला क्या बन गया, इसका फॉर्मूला बन गया H two C two O four dot two H two, ये होता है फॉर्मूला, ये होता है फॉर्मूला, ये होता है फॉर्मूला। इसका मोलर मास कितना होता है, इसका मोलर मास कितना होता है, बिल्कुल सही है, इसका जो मोलर मास होता है, इसका मोलर मास आएगा बेटा 126, निकाल लेना, 126 होता है इसका मोलर मास, ठीक है। मैंने निकाला हुआ है, आप निकाल लेना। तो मुझे बताओ क्या हम लोग मोल्स निकाल सकते हैं, क्या हम लोग मोल्स निकाल सकते हैं? Given mass 6.3, molar mass 126, moles कितना आ गया 1/20, अगेन मोल्स कितना आ गया 1/20। यहाँ पे देखो बेटा वॉल्यूम कितनी है 200, तो यहाँ पे क्या मैं मोलैरिटी निकाल सकता हूँ, मोल्स वॉल्यूम 200 इंटू 1000। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो आपके क्या आ गया, ये ये गया, ठीक है, ये ये गया, क्या one by four, one by four आ रहा है, वन बाय फोर आ रही है क्या, क्या मोलैरिटी। अब यहाँ पे एन फैक्टर कितना है, अब ध्यान से सुन, एन फैक्टर कितना है, इसका एन फैक्टर होता है 2, इसका एन फैक्टर कितना होता है 2। तो यहाँ पे नॉर्मेलिटी कितनी आ गई बाबू, नॉर्मेलिटी कितनी आ गई, molarity into N factor, molarity is one by four, N factor two, one by, सही है। मुझे बताइए, मुझे बताइए बेटा, यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक कोई समस्या, यहां तक कोई समस्या, यहां तक कोई समस्या, बोलिए बेटा, बोलिए बेटा, बोलिए बेटा, यहां तक कोई समस्या, यहां तक कोई समस्या नहीं, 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 ठीक है। अब यहां आइए, law of chemical equivalence, law of chemical equivalence क्या होता है ये लॉ, क्या होता है ये लॉ, बस हम लोग एंड में पहुंच चुके हैं, ऑलमोस्ट एंड में, हम लोग ऑलमोस्ट एंड में यहाँ पे आइए। लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस क्या होता है, सपोज करो कोई सी भी रैंडम सी इक्वेशन दे रखी है आपको, क्या, जैसे सपोज करो ए आया, हाँ जी सर, बी आया, हाँ जी सर, सी बनाया, हाँ जी सर, और ये डी बनाया। एंड सपोज करो दिस रिएक्शन इज अनबैलेंस्ड। ये मजे की बात होती है बेटा, this reaction is what, unbalanced. ये लॉ आप लोग अनबैलेंस्ड इक्वेशन में भी लगा सकते हो। जैसे, जैसे देखो याद करो स्टोइशियोमेट्री, स्टोइशियोमेट्री में मैं आपको क्या बताता था, स्टोइशियोमेट्री में मैं आपको ये बताता था कि सबसे पहला काम आपको बैलेंसिंग करनी पड़ती थी। लेकिन यहाँ पे क्या मजे की बात है, अनबैलेंस्ड इक्वेशन में भी आप ये लॉ लगा सकते हो। और ये लॉ बोलता क्या है, जैसे सपोज करो ए और बी आया, सी और डी बना दिया, ये लॉ ये बोलता है कि ग्राम इक्विवेलेंट किसके, ए के बराबर होंगे ग्राम इक्विवेलेंट किसके, बी के बराबर होंगे ग्राम इक्विवेलेंट किसके, सी के बराबर होंगे ग्राम इक्विवेलेंट किसके, डी के। मतलब इस संसार में, इस संसार में यहाँ पे देखो, या फिर इस रिएक्शन में सपोज करो हजार रिएक्टेंट है, सपोज करो एक लाख प्रोडक्ट है, कुछ फर्क नहीं पड़ता, एक रिएक्शन में सबके ग्राम इक्विवेलेंट क्या होते हैं, बराबर। सबके ग्राम इक्विवेलेंट क्या होते हैं, बराबर। सबके ग्राम इक्विवेलेंट क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ठीक है, एक रिएक्शन में कितने भी रिएक्टेंट्स हो, कितने भी प्रोडक्ट्स हो, सबके ग्राम इक्विवेलेंट क्या रहेंगे, बराबर, बराबर रहेंगे। ठीक है, अब यहां देखिए ग्राम इक्विवेलेंट निकालने के तीन तरीके, ग्राम इक्विवेलेंट निकालने के तीन तरीके। सबसे पहला तरीका क्या, given weight upon equivalent weight. Sir oxalic acid का एक बार एन फैक्टर बता दो। यहाँ पे देखो यार, और भी बच्चों को डाउट होगा, ऑक्सैलिक एसिड का ऐसे एन फैक्टर निकालते हैं। यहाँ देखो ऑक्सैलिक एसिड का एन फैक्टर बेटा दो है, कैसे है एक बार देख लो, यहाँ पे देख लो, यहाँ पे ऐसा रहता है, ऐसे रहता है। जैसे सपोज करो ये है ना आपका ऑक्सैलिक एसिड, ऑक्सैलिक एसिड ऐसा दिखता है बेटा आपका, सी ओ एच सी ओ एच यहाँ पे होता है। चलो देख लो, फिर हम लोग वापस जा रहे हैं वहां पे, ये होता है। तो यहाँ पे यही दो हाइड्रोजन आपके एसिडिक होते हैं, मतलब यही दो हाइड्रोजन H प्लस की तरह निकल सकते हैं, यही दो हाइड्रोजन आपके H प्लस की तरह निकल सकते हैं। तो यही क्या होता है आपका, यही क्या होता है आपके एन फैक्टर। तो दो एन फैक्टर आते हैं। ठीक है, अब कुछ बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर दो एच टू ओ भी तो हैं। हाँ, लेकिन मैंने आपको क्या मना करा, मैंने आपको मना करा ना एच टू ओ काउंट नहीं करते हैं, मैंने आपको मना करा ना एच टू ओ काउंट नहीं करते हैं, एच टू ओ को भूल जाओ आप लोग, एच टू ओ को भूल जाओ, केवल यहाँ से देखो दो एच प्लस रिलीज हो सकते हैं, दो एच प्लस रिलीज हो सकते हैं, तो एन फैक्टर कितना होता है बेटा, टू होता है। ठीक है, अब एक बार मुझे थम्स अप दे दो, जिसका भी ये डाउट था क्लियर हो गया, तो हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। मुझे बताइए आगे बढ़े, और ये क्या हो गया भाई, ये यहाँ जाया तो ठीक है, आगे बढ़े।
यहां जाओ एक बार, यहां जाओ। Law of chemical equivalence, law of chemical equivalence, law of chemical equivalence, ठीक है, ठीक है। लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस क्या बोलता है? लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस ये बोलता है कि जितने रिएक्ट, एक रिएक्शन में जितने भी स्पीशीज हैं सबके ग्राम इक्विवेलेंट क्या रहते हैं, बराबर रहते हैं, ठीक है। ग्राम इक्विवेलेंट निकालने का तरीका ये है, क्या है, तीन फॉर्मूले होते हैं, तीन फॉर्मूले होते हैं बेटा, तीन फॉर्मूले होते हैं। सर कौन कौन से फॉर्मूले होते हैं? सबसे पहला given weight upon equivalent weight, बिल्कुल ठीक है। दूसरा क्या है, मोल्स इनटू एन फैक्टर। तीसरा क्या है, normality into volume, normality into volume, इससे भी ग्राम इक्विवेलेंट निकाल सकते हो। अब क्या चीज यहां देखना जरा, यहां चीज सवाल करेंगे बेटा, सवाल करेंगे और इससे हमें आइडिया लग जाएगा, सवाल करेंगे इससे हमें आइडिया लग जाएगा। करना सर, करना सर, करना सर, करिए जरा, बताइए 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 बताइए। एन फैक्टर निकालना है हमको। Sir ionic equilibrium notes PDF, बेटा आयनिक इक्विलिब्रियम के फुल लेंथ नोट्स नहीं बन पाए थे, वहां पे जो मैंने शॉर्ट नोट्स दिए हैं वो फुल लेंथ के, मतलब उसमें सारी चीजें हैं। शॉर्ट नोट्स आप लोग पढ़ लीजिए, वो बेस्ट है, वो बेस्ट है, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, 0.45 gram of an acid, molecular weight दे दिया, was exactly neutralized by this this NaOH। Basicity बतानी है आपको, बेसिसिटी बतानी है। अब देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक आया आपका एसिड, हाँ जी सर, एक आया आपका बेस, कुछ भी बना रहा हो, बेस आया मतलब NaOH आया, बेस के फॉर्म में क्या है, NaOH आया। अब कुछ भी बना रहा हो आगे, मुझे कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन एक सुनो ध्यान से, ये लॉ इतना पावरफुल है, इतना पावरफुल है कि अगर आप पूरी इक्वेशन लिख भी नहीं सकते ना, तो भी आपको, तो भी आपको ये चीजें आती हैं। कैसे? तो भी आप ये लॉ अप्लाई कर सकते हो। आपका एक एसिड है, एक NaOH है, आप इतना तो बता सकते हो कि ग्राम इक्विवेलेंट एसिड का बराबर होगा ग्राम इक्विवेलेंट बेस से। क्या आप लोग ये बोल सकते हो या नहीं बोल सकते हो? ये तो सर बोल सकते हैं। अब देखो एसिड के बारे में कितना दे रखा है, एसिड के बारे में दे रखा है 0.45 ग्राम एसिड का, ठीक है, 0.45 ग्राम एसिड का दे रखा है, मॉलिक्यूलर वेट दे रखा है 90। तो मुझे बताओ क्या यहाँ पे मैंने इसके एसिड के मोल्स लिख दिए, given mass upon molar mass, मुझे बताओ क्या ये मैंने एसिड के मोल्स लिख दिए? हाँ। और अगर इसको मैं एन फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या ग्राम इक्विवेलेंट आ गए? फॉर्मूला था ना भाई, मोल्स इंटू एन फैक्टर, तो ये मोल्स हैं, ये एन फैक्टर है। हाँ, Equals to gram equivalent of NaOH। अब NaOH के ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालोगे? नॉर्मेलिटी दे रखी है 0.5, हाँ, वॉल्यूम दे रखी है 200, वॉल्यूम दे रखी है 200, तो इनटू वॉल्यूम लीटर में लेना, हमेशा हमेशा वॉल्यूम लीटर में लेना, तो दो बीस बाय हजार। हाँ यार अभी पीडीएफ अभी एकदम आईपैड से ही काम कर रहा है, सॉल्व कर लो। एन फैक्टर कितना आएगा 2, और ये एन फैक्टर ही क्या है, बेसिसिटी। एक बच्चे पूछ रही है कि सर रेडॉक्स के तो फुल लेंथ नोट्स मिलेंगे ना? भाई मिलेंगे, देख एकदम शानदार काम कर रहा है। कल काम नहीं कर रहा था आईपैड, पता नहीं क्या हो गया था यार, है ना, आज एकदम सही काम कर रहा है। तो बिल्कुल बेटा पीछे का कुछ नहीं गया है, ठीक है, वरना कल तो गजब, कल तो गजब सीन चल रहे थे, कल तो गजब सीन चल रहे थे ना, याद है? हम्म, कल तो गजब सीन चल रहे थे बेटा, है ना। अब, अब कुछ नहीं गया है, आज कुछ नहीं गया बेटा, आज सब है। आ जाओ बेटा टाइट्रेशन, आ जाओ बेटा, आ जाओ बेटा, आ जाओ बेटा, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, टाइट्रेशन बेटा, टाइट्रेशन, टाइट्रेशन, हम्म, टाइट्रेशन, टाइट्रेशन, आ जाओ, आ जाओ। यहाँ पे देखो टाइट्रेशन करा है, टाइट्रेशन करा होगा आप लोगों ने, हो जाता है टाइट्रेशन? कहाँ होता है यार, मेरे से तो होता ही नहीं था टाइट्रेशन यार। उसे वो पिपेट होती है, उसमें सक करते हैं, वो 10 एम एल पे वो जो रिंग होती है उसे रोकना होता है, वो पहले ऊपर चले जाता है, फिर उस पिपेट में ऐसे ऐसे उठा धीरे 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 ऐसे हटाते रहो, हटाते रहो, हटाते रहो, है, कोशिश करते रहो, है ना। हम्म, चलो यहाँ देखो टाइट्रेशन। टाइट्रेशन में होता क्या है सबसे पहले ये समझो। टाइट्रेशन में क्या होता है? Titration is process, titration is process of determination of unknown concentration with the help of known concentration. देखो टाइट्रेशन में होता क्या है, टाइट्रेशन में क्या होता है, यहाँ पे देखो क्या टाइट्रेशन में ऐसे करते थे, जैसे सपोज करो ये एक बीकर है, ठीक है, ये मैंने क्या बनाया, बीकर बनाया। आ हा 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 सर डायग्राम तो सर आप ही के हैं, हैं? पूरी एजुकेशन, पूरी एजुकेशन फील्ड में सर डायग्राम तो आप ही बनाते हो सबसे सुंदर, है ना। देखो क्या, क्या बीकर बनाया, आहा, है ना। तो ये आपका बीकर है, ठीक है। सपोज करो इस बीकर में आपने ले ली कोई सा भी अननोन सोल्यूशन ले लिया, ठीक है, आपने इसमें क्या लिया बेटा, अननोन सोल्यूशन ले लिया, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब इस बीकर में बेटा आप क्या कर रहे हो, इस ब्यूरेट की हेल्प से, इस ब्यूरेट के हेल्प से आप क्या कर रहे हो, रिएक्शन करवा रहे हो। इस ब्यूरेट में भी बेटा आपने एक सोल्यूशन ले लिया और फिर बेटा क्या कर रहा है, टिप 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 बेटा पानी बरस रहा है, है ना, टिप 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 बेटा क्या कर रहा है, पानी बरस रहा है, बिल्कुल सही। इस ब्यूरेट में लेकिन क्या लिया है, नोन सोल्यूशन लिया है। नोन सोल्यूशन का मतलब क्या है, basicity is N factor similarly acid. Yes yes Deepak बेटा, दीपक चौरसिया जी, बिल्कुल सही बात है बेटा, सही बात है, ठीक है, सही बात है।
ठीक है, आ जाओ बेटा, आ जाओ बेटा, ठीक है। यहाँ पे देखिए नोन सोल्यूशन का मतलब क्या है? नोन सोल्यूशन का मतलब यह है कि इसके बारे में हमें पता है, मतलब इसकी बेटा नॉर्मेलिटी, इसकी बेटा हमें नॉर्मेलिटी पता है, ठीक है, और इसकी वॉल्यूम भी हमें पता है, हमें पता है ना बेटा, हमें पता है बेटा। नोन सोल्यूशन का मतलब इसकी हमें कॉन्सेंट्रेशन भी पता है और इसकी हमें वॉल्यूम भी पता है, बिल्कुल सही। अननोन सोल्यूशन का मतलब क्या है? अननोन सोल्यूशन का मतलब ये होता है कि मुझे यार इसकी नॉर्मेलिटी तो नहीं पता, लेकिन वॉल्यूम तो फिर भी पता है, वॉल्यूम तो फिर भी पता है। क्यों? बीकर में, बीकर में बेटा किसने डाला है? मैंने ही तो डाला है बीकर में भाई। ये सोल्यूशन किसने लिया है? मैंने लिया है। अगर मैंने सोल्यूशन लिया है तो मुझे वॉल्यूम पता होगी ना इसकी। हाँ, मुझे नॉर्मेलिटी नहीं पता, नॉर्मेलिटी नहीं पता, ठीक है। और धीरे धीरे मैं क्या करवा रहा हूं, इस नोन सोल्यूशन को tip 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 बरसा रहा हूं, अननोन से रिएक्शन करवा रहा हूं, अननोन से रिएक्शन करवा रहा हूं, ठीक है। तो अल्टीमेटली यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे देखो अल्टीमेटली बेटा क्या हो रहा है, इस बीकर में अननोन था और बेटा एक एक करके टिप टिप बरस रहा है नोन वाला भी, हाँ। तो अल्टीमेटली क्या मैं ये बोल सकता हूं, नोन सोल्यूशन, नोन सोल्यूशन और अननोन सोल्यूशन रिएक्ट कर रहे हैं, और अननोन सोल्यूशन रिएक्ट कर रहे हैं, ये तो मैं बोल सकता हूं या नहीं बोल सकता? बिल्कुल बोल सकते हैं। अब मुझे नोन, अब, अब यार अगर रिएक्शन हो रही है, कुछ भी हो रही हो रिएक्शन, मुझे उससे क्या लेना देना, according to law of chemical equivalence क्या मैं ये बोल सकता हूं, ग्राम इक्विवेलेंट नोन के बराबर होंगे ग्राम इक्विवेलेंट अननोन के। ये बताओ क्या इतना मैं बोल सकता हूं, क्या इतना मैं बोल सकता हूं? हाँ। अब नोन में देखो, नोन में देखो, नोन का N one V one, no unknown का N two V two. Gram equivalent निकालने का फॉर्मूला क्या, नॉर्मेलिटी और वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर दो। तो क्या यहां से मैं बोल सकता हूं N one V one equals to N two V two, हाँ या ना, हाँ या ना? हाँ। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, जैसे सपोज करो ये है, इसके मैं मोल्स बोल दूं, इसके मैं मोल्स बोल देता हूं एन वन, इसका मैं एन फैक्टर बोल देता हूं एन एफ वन, इसके मोल्स बोल देता हूं एन वन, इसका एन फैक्टर बोल देता हूं एन एफ वन। ये अननोन है, इसके मैं मोल्स बोल देता हूं एन टू, इसका एन फैक्टर बोल देता हूं एन एफ टू। बिल्कुल सही। तो दूसरे तरीके से भी तो निकाल सकता हूं, इक्विवेलेंट वेट निका-, इक्विवेलेंट, ग्राम इक्विवेलेंट निकालने का एक और फॉर्मूला था ना, moles into N factor, moles into N factor. तो यहाँ पे देखो मैं लिख सकता हूँ N one into N F one equals to N two into N F two. सही है, सही है।
सही है या नहीं है? सही है या नहीं है? सही है या नहीं है बताओ। बिल्कुल सही है। अब यहाँ देख, अब यहाँ देख, एसिड बेस टाइट्रेशन, तीन, तीन चार तरीके की टाइट्रेशन है। यहाँ पे देखो acid base titration, acid base, base titration क्या है? कुछ नहीं है, एक एसिड आया, हाँ, एक बेस आया, हाँ, एसिड और बेस आ रहे हैं, रिएक्ट कर रहे हैं, कुछ भी बन रहा हो, कुछ भी बन रहा हो, मुझे कुछ लेना देना नहीं, भाड़ में जाए जो बन रहा है, मुझे कुछ लेना देना नहीं, लेकिन ये तो बोल सकता हूं कि ग्राम इक्विवेलेंट एसिड के और ग्राम इक्विवेलेंट बेस के बराबर होंगे। क्या ये तो बेटा मैं आंख बंद करके बोल सकता हूं ना। और कौन सा लॉ, कौन सा law? According to law of chemical equivalence, ये तो मैं बोल सकता हूं। बताइए। हम्म, जैसे सवाल करो, सवाल करो बेटा, सवाल करो, सवाल करो। बोल रहा है 9.8 ग्राम H2SO4 का is titrated against 0.2 normal NaOH, find volume of NaOH। देखो क्या हो रहा है, H2SO4 आ रहा है, हाँ जी बेटा, है ना, टे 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 कर रहा है बेटा NaOH के साथ। भाई मुझे आगे लिखने की जरूरत नहीं है, इस बात को समझो, लॉ कितना पावरफुल है। म-, म-, मुझे पता है आगे क्या बनेगा, मैं रिएक्शन भी बैलेंस कर दूंगा, लेकिन मैं बोल रहा हूं जरूरत नहीं है। आप इसके बाद सीधा ये लिखो ग्राम इक्विवेलेंट H2SO4 का equals to gram equivalent NaOH का, लिखना। अरे करो ना, अरे लिखो ना, परेशान हो गए हैं हम भी। यहां देखो अब ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालोगे, देख 9.8 ग्राम है H2SO4 का बेटा 9.8 ग्राम है, हाँ, तो इसके मोल्स बता, given mass upon molar mass, हाँ, एन फैक्टर H2SO4 का दो, दो equals to gram equivalent NaOH के, NaOH के देख नॉर्मेलिटी कितनी है 0.2 इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम पूछिए, वॉल्यूम पूछिए कितनी आ रही है बेटा वॉल्यूम, 1 लीटर। शाबाश बेटा, शाबाश बेटा, तुम बेटा चेन्नई जाओगे, चेन्नई जाओगे बेटा, तुम चेन्नई जाओगे, सही है, कर दिया ना सर। डराओ मत, हम डराते हैं क्या यार? हाँ, अब भाई मैं बता रहा हूं, मैं बिल्कुल भी नहीं डराता हूं भाई, मैं किसी को नहीं डराता। कंट्रोल होता है, कंट्रोल। KMnO4 titration. अब देखो KMnO4 कौन है, सबसे पहला ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। KMnO4 क्या होता है बेटा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। अब मुझे फटाक से चैट सेक्शन में बताओ क्या KMnO4 कितने मीडियम में काम करता है? ये मैंने बताया आपको कितने मीडियम में काम करता है, तीनों मीडियम में काम करता है, एसिडिक में भी करता है, न्यूट्रल में भी करता है, ठीक है, और बेटा बेसिक में भी करता है, बेसिक में भी करता है। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे देखो क्या होगा, K M N O four, K M N O four यहाँ पे किसमें एग्जिस्ट करता है, प्लस सेवन में। अब K M N O four क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, तो सामने रखा हुआ है ए, तो क्या ए को ऑक्सीडाइज करेगा, क्या ए को ऑक्सीडाइज करेगा? हाँ। अब एसिडिक मीडियम में, अब मुझे बताओ एसिडिक मीडियम में K M N O four manganese किसमें है, प्लस सेवन में, किसमें जाएगा? पढ़ा था हमने प्लस टू में, बोला था ना याद करना। तो सर इसी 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 सेशन में बोले थे ना आप याद करना, तो क्या इसी सेशन में याद हो जाएगा हमें? अभी सर आप नोट्स दोगे, मैजिक डीपीपी दोगे, रैंक बूस्टिंग डीपीपी दोगे, मैं सॉल्व करूंगा, मैं सिलेक्शन लूंगा, फिर मुझे याद होगा, फिर मुझे याद होगा। हाँ, तो प्लस टू न्यूट्रल में बेटा प्लस फोर में, कोई दिक्कत की बात नहीं यार। अब यार मैं तो टीचर हूँ बेटा, मेरे को तो बोलना पड़ेगा ना यार आपको, है ना। ये है बेटा प्लस सिक्स, ठीक है, गुस्सा मत करा करो मेरे पे प्लीज यार, ठीक है। अब ये तो हो गया plus two, plus four, plus six. अब ए का क्या होगा, ऑक्सीडेशन कौन करेगा, के एम एन फोर। तो यहां पे मैं क्या लिखूंगा, यहां पे मैं क्या लिखूंगा, ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म किसकी, ए की। ए का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन, तो उसकी ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म लिखोगे। इस सेकंड वाले केस में भी ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म, तीसरे वाले केस में भी ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म। ऑक्सीडेशन कौन कर रहा है, आपका KMnO4, it is an oxidizing agent, oxidizing agent. अब यहां पे देख, यहां पे देख, यहां पे देख, सबसे पहले तो ये समझ लो KMnO4 क्या होता है बेटा, एक सेल्फ इंडिकेटर होता है। इंडिकेटर क्या होता है बेटा, जो इंडिकेट करते हैं, है ना। <laughs> इंडिकेटर क्या होता है, जो बेटा इंडिकेट करते हैं। मतलब देखो जैसे क्या होता है, हमारे जितनी भी रिएक्शंस हैं, है ना, आप यार आप इस चीज को समझो बेटा, आप है ना केमिस्ट्री की बेटा खूबसूरती समझो। देखो क्या है ना, जो भी हम रिएक्शन करवा रहे हैं, जैसे बेटा तुम यहाँ पे टिप टिप बेटा नोन सॉल्यूशन बेटा टिप टिप बरसा रहे हो, है ना, तो यार यहाँ पे क्या हो रही है, रिएक्शन हो रही है। तो अब अगर यहाँ पे रिएक्शन हो रही है तो क्या मैं अपनी आंखों से इस रिएक्शन को देख सकता हूं क्या? नहीं, मैं रिएक्शन को देख नहीं सकता। तो मुझे कैसे पता चलेगा कि ये रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है? मुझे जब अगर आप टाइट्रेशन करते हो तो यहाँ पे जब आप टिप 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 बेटा पानी बरसाते हो, है ना, तो इसको फिर आपको बंद करना पड़ता है एक पॉइंट के बाद, उसको हम लोग बोलते हैं टाइटर वैल्यू। बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा, लेकिन सुन लो, उसको हम लोग बोलते हैं टाइटर वैल्यू। और जहां पे हम लोग बंद करते हैं उसको बोलते हैं हम इक्विवेलेंस पॉइंट।
तो वो हमको पॉइंट निकालना होता है। तो हमको कैसे पता चलेगा हमारी आंखों से कि यार यहाँ पे रिएक्शन कंप्लीट हो गई, मुझे यहाँ पे जो पानी बरस रहा है उसे बंद करना है, इक्विवेलेंस पॉइंट आ चुका है। तो कुछ ना कुछ कलर चेंज होना चाहिए। यहाँ पे मेरी आंखें क्या ऑब्जर्व कर सकती हैं, कलर चेंज ऑब्जर्व कर सकती है। जैसे ही रिएक्शन कंप्लीट हो और यहाँ पे अगर कोई कलर चेंज हो जाए तो मुझे पता चल जाएगा कि रिएक्शन कंप्लीट हो गई है और मैं यहाँ पे बेटा टिप टिप पानी बरसना बंद कर दूंगा। तो यही कलर चेंज ऑब्जर्व करने के लिए क्या होता है, आपके इंडिकेटर्स आते हैं, ठीक है। अब इंडिकेटर खुद भी हो सकता है या फिर अपन को एक एक्सटर्नल एजेंट भी डालना पड़ सकता है। जैसे यहाँ पे क्या बोल रहा है, KMnO4 is a self indicator, self indicator है, इसमें एक्सटर्नल की किसी की भी जरूरत नहीं। जैसे देखो इनिशियली क्या होगा, पिंक होगा। अब बेटा आप क्या कर रहे हो, पानी बरसा रहे हो बेटा। इनिशियली कौन है बेटा, ये पिंक है। इनिशियली कौन है, पिंक है। अब बेटा तुम पानी बरसा रहे हो, अब जैसे जैसे पानी बरस रहा है तो जैसे ही रिएक्शन खत्म हुई कलरलेस बन गया। तो आपको ऑब्जर्व हुआ, कलर चेंज ऑब्जर्व हुआ कि पहले पिंक था, पानी बरसाया, कलरलेस हो गया। तो आप वहां पे क्या करोगे बेटा, नलका बंद कर दोगे, वहां पे बेटा टिप टिप बरसना बंद कर दोगे। तो it is a self indicator, it is a self indicator. अब देखो ये सवाल करो, अब ये सवाल करो, <clears throat> अब ये सवाल करो, जैसे देखो क्या बोल रहा है, अब सुनना ध्यान से। How many mole of FeSO4 reacted with 1 mole of KMnO4 in acidic condition? भाई साहब क्या बोल रहे हैं, KMnO4 है, ठीक है, ये आपका FeSO4 है, ठीक है, कौन सा मीडियम है बेटा, कौन सा मीडियम है बेटा, एसिडिक मीडियम है, ठीक है। अब यहां पे देख, सबसे पहली बात तो मुझे पता है manganese is in plus seven, manganese is in plus seven oxidation state. Acidic medium में कहां जाएगा, एसिडिक मीडियम में जाएगा प्लस टू में। सबसे पहले तो ये पता है, ये लिख दूं, हाँ ये लिख दूं, हाँ। अब यहां देख, अब यहां देख, यहां पे आयरन है प्लस टू में, निकाल लेना, मुझे पता है आप निकाल लेना, आपको भी आता है। सल्फर बेटा प्लस सिक्स में है, ऑक्सीजन बेटा माइनस टू में, ठीक है। ऑक्सीजन को तो भूल जाओ, ऑक्सीजन को तो मैं लिख भी नहीं रहा, ऑक्सीजन को भूल जाओ, ऑक्सीजन को भूल जाओ। अब यहां देख, क्या आयरन आपका प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है? हाँ। अब इसका क्या होगा, ऑक्सीडेशन कहां जाएगा, कहां जाएगा, ये जाएगा प्लस थ्री में, बिल्कुल ठीक है। अब मुझे ये बता, क्या सल्फर का ऑक्सीडेशन हो सकता है क्या? जूम करें, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। क्या सल्फर का ऑक्सीडेशन हो सकता है क्या इस केस में? नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में। सल्फर ग्रुप 16, रेंज क्या थी, माइनस टू टू प्लस सिक्स, तो ये अपने हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में, तो इसका ऑक्सीडेशन नहीं होगा, इसका ऑक्सीडेशन नहीं होगा। सही सही। तो सिर्फ और सिर्फ आयरन, सिर्फ और सिर्फ आयरन का हो, ओहो, और, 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 सिर्फ और सिर्फ किसका हुआ बेटा, सिर्फ और सिर्फ किसका हुआ बेटा, सिर्फ और सिर्फ किसका हुआ बेटा, आयरन का। सही है, सिर्फ और सिर्फ किसका हुआ बेटा, आयरन का। अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे देखो, क्या हमको इसका एन फैक्टर तो पता ही है कितना होता है, पांच। एसिडिक मीडियम में इसका कितना होता है, पांच। अब यहां बता, यहां बता, यहां बता, इसका ऑक्सीडेशन बता या फिर इसका एन फैक्टर बता, एन फैक्टर बता। प्लस टू से गया प्लस थ्री, चेंज बोल, चेंज बोल एक का, चेंज बोल एक का। Number of Fe atoms one, number of Fe atoms one, तो एन फैक्टर कितना आ गया, वन आ गया। एन फैक्टर कितना आ गया, वन आ गया। अब तो लगाना इक्वेशन, दोनों के ग्राम इक्विवेलेंट बराबर होंगे। क्या क्या ग्राम इक्विवेलेंट के एम एन ओ फोर के बराबर होंगे ग्राम इक्विवेलेंट F E S O four के, दोनों के बराबर होंगे। तो क्या बोलेगा, क्या बोलेगा, N one into N F one equals to N two into N F two. सही है, सही है। तो इसके मोल्स कितने, वन, इसका एन फैक्टर पांच, इसके मोल्स कितने, एन टू, इसका एन फैक्टर वन, इसका एन फैक्टर वन। तो यहाँ पे मोल्स कितने आ गए, पांच मोल्स आ गए, पांच मोल्स आ गए। देखिए, अरे यार के एम एन ओ फोर के कितने मोल बोल रखे हैं, एक, तो एक मोल। के एम एन ओ फोर का एन फैक्टर कितना, पांच, तो यहाँ पे पांच ले लिए। दूसरे वाले के मोल्स पूछे, दूसरे वाले का एन फैक्टर वन। हम्म, बताइए, बताओ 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 बाबू, बताओ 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 बताओ, बताइए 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 बताइए। ठीक है, यहाँ पे आ जाओ, K two C R two O seven की आ जाओ, K two C R two O seven की आ जाओ, K two C R two O seven की आ जाओ। देखो K two C R two O seven, यहाँ पे देखिए, now it is also an oxidising agent. ये भी क्या है बेटा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्रोमियम किसमें होता है बेटा, प्लस सिक्स में। यहाँ पे क्रोमियम किसमें होता है बेटा, प्लस सिक्स में। यहाँ कहाँ जाता है बेटा, प्लस थ्री में। इसका एन फैक्टर कितना, इसका एन फैक्टर कितना बेटा, छह। एन फैक्टर कितना, छह। अब यहां देखो, अब यहाँ देखो, यहाँ देखो, सबसे पहले ये देखो, अरे बता रहा हूँ बेटा, एक और सवाल करवा रहा हूँ। अशोक जी बोल रहे हैं एफई का ही पूछेगा क्या इसमें? नहीं, दूसरा भी पूछ सकता है, करा रहा हूँ मैं इसमें, रुक जाओ। पहले इंडिकेटर देख लो, पहले इंडिकेटर देख लो, डाइफिनाइल अमीन, हाँ, पोटेशियम फेरिसाइनाइड, पोटेशियम फेरिसाइनाइड, ये रहा बेटा पोटेशियम फेरिसाइनाइड, ये इंडिकेटर है। यहाँ पे सेल्फ इंडिकेटर नहीं है, यहाँ पे इंडिकेटर की जरूरत पड़ेगी, इंडिकेटर की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। अब यहाँ पे एक सवाल कर लेते हैं हम, सवाल कर लेते हैं, सवाल कर लेते हैं, उससे समझ जाएंगे। देखो क्या बोल रहा है, देखो क्या बोल रहा है। How many moles of, how many moles of K two C R two O seven are required for oxidation of one mole of F E C two O four. अब ध्यान से यहां सुनना, एक सवाल करेंगे समझ में आ जाएगा। देखो क्या बोल रहा है भाई साहब, बोल रहे हैं, भाई साहब बोल रहे हैं K two C R two O seven है, हाँ, इसमें आया आपका F E C two O four. यहां सुनना आप ध्यान से, यहां सुनना आप ध्यान से, यहां सुनना। क्रोमियम सबसे पहली बात तो आपका प्लस सिक्स में है, हाँ, क्रोमियम कहां जाएगा मुझे बताओ जरा चैट सेक्शन में। क्रोमियम प्लस सिक्स में है, कहां जाएगा? क्रोमियम का पक्का है जाना कहां? प्लस थ्री में, भेज दो उसे, भेज दो उसे। अब ध्यान से समझना, very very important, very very important. यहाँ पे आयरन प्लस टू में है, यहाँ पे कार्बन प्लस थ्री में है, और ऑक्सीजन के बारे में मत लिखा करो, मैं आपको बता रहा हूं, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन रहने दो, ऑक्सीजन रहने दो। अब मुझे ये बताओ, क्या आयरन प्लस टू से प्लस थ्री जा सकता है? ओहो, K two C R two seven क्या करेगा? ऑक्सीडाइज करेगा। तो क्या आयरन प्लस टू से प्लस थ्री जाएगा? क्या आयरन प्लस टू से प्लस थ्री जाएगा? हाँ, तो आयरन जाएगा plus two, plus three, plus two से गया प्लस थ्री, गया गया। अब मुझे ये बता, क्या यहाँ पे कार्बन अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है क्या? पता भाई, क्या कार्बन अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है क्या? क्या कार्बन अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है क्या? नहीं, carbon is group fourteen element, highest oxidation state कितनी होती है? प्लस फोर होती है, तो ये प्लस थ्री में है, हाईएस्ट में नहीं है। पहले जो सल्फर था वो हाईएस्ट में था, लेकिन यहाँ पे ये हाईएस्ट नहीं है, तो इसका भी ऑक्सीडेशन होगा, इसका भी ऑक्सीडेशन होगा। कहाँ जाएगा? CO2 में। CO2 में कहाँ होता है ये? प्लस फोर में। तो प्लस थ्री से कहाँ जाएगा? प्लस फोर, प्लस फोर। अब देख, अब एन फैक्टर निकाल, अब आएगा मजा, अब आएगा मजा। यहां देख, आयरन को देख, प्लस टू से गया प्लस थ्री, चेंज बोल, प्लस टू से गया प्लस थ्री, चेंज बोल, प्लस टू से गया प्लस थ्री, चेंज बोल, एक का, into number of iron, number of iron one, one into one कितना आ गया? वन, कितना आ गया? वन। यहां पे कार्बन देख, यहां पे कार्बन देख, किस में था? प्लस थ्री में, कहां गया? प्लस फोर, चेंज कितने का?
प्लस थ्री से प्लस फोर, चेंज कितने का? एक का, एक। इनटू नंबर ऑफ एटम्स, कितने एटम है, कितने एटम है कार्बन के? दो, दो। तो टोटल फैक्टर कितना हो गया इसका, टोटल एन फैक्टर कितना हो गया इसका? One plus two which is what? Total N factor कितना हो गया बेटा इसका? इसका टोटल एन फैक्टर हो गया तीन। और K two C R two seven का एन फैक्टर कितना होता है? कितना होता है? छह। अब लगाऊं जादुई इक्वेशन, अब लगाऊं जादुई equation, N one into N F one equals to N two into N F two. लगाऊं, लगाऊं। अब देखो moles K two C R two O seven नहीं पता तो मोल लो एन वन, एन फैक्टर कितना? छह, एन फैक्टर कितना बेटा? छह। एन टू कितने मोल्स? एक मोल, एक मोल। एन फैक्टर कितना? तीन, एन फैक्टर कितना? तीन। तो यहां से एन वन कितना आ रहा है? हाफ। कितना आ रहा है? हाफ। बढ़िया सवाल, सही हो गया बेटा मिसमैच, सही हो गया मिसमैच, सही हो गया मिसमैच, सही हो गया मिसमैच बेटा, सही हो गया मिसमैच, है ना। एक बात बेटा, बात को समझिए, है ना, एक, एक बात समझिए बात को, है ना। मेरा पर्पस, मेरा पर्पस बेटा आप लोगों का सिलेक्शन है, है ना। एक चीज समझिए, मेरा पर्पस बेटा आप लोगों का सिलेक्शन है। मेरा पर्पस ये नहीं है कि मैं आपको यहां से इंप्रेस करके भेजूं। ये टफ सवाल है, ये जो है this is one of the toughest सवाल जो आप लोगों से पूछा जा सकता है इन योर neet एग्जामिनेशन। मेरे से अगर कोई भी बच्चा पढ़ रहा है, है ना, मेरे से भले ही लिमिटेड बच्चा पढ़े, मेरे को कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन मेरे से जितना बच्चा पढ़ रहा है वो बेटा सिलेक्शन के लिए पढ़े, वो बेटा उसको इजी लेवल के सवाल आते हो तो उसको डिफिकल्ट लेवल के सवाल भी आते हो। देखो ऑनलाइन में बड़ा, आप समझिए इस बात को, है ना, मैं बहुत बार बोलता हूं, मैं एक और बार बोलूंगा, मैं चाहूं तो ऐसे क्वेश्चन नहीं लूं, मैं चाहूं तो ऐसे क्वेश्चन बेटा नहीं लूं। आपको भी बेटा लगेगा कि हाँ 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 इजी इजी क्वेश्चन, आपको लगेगा कि यार आ, मतलब अगर मैं ऐसे क्वेश्चन नहीं लूंगा ना, ऐसे क्वेश्चन नहीं लूंगा तो आपको क्या लगेगा, बढ़िया ही है, मेरे को सब आ गया, मेरे को सब आ गया। क्यों? क्योंकि पढ़ी ही सारी के सारी इजी इजी चीजें, मैंने सारी चीजें इजी इजी पढ़ी, तो मैंने कहीं पे भी दिमाग लगाया ही नहीं, कभी कहीं पे भी टफ सवाल आया ही नहीं, तो मेरे को कभी कभी दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। तो लगेगा ओ हो हो क्या टीचर है, कितना शानदार टीचर है, क्या पढ़ाया इसने, सब अच्छा अच्छा पढ़ा दिया, मेरे को सब समझ में आ गया। अरे भाई तेरे को ऊपर ऊपर से पढ़ा के काट दिया, रिपीट कर दूंगा मैं इसको, कोई टेंशन की बात नहीं है, मैं पूरा रिपीट कर दूंगा, मैं पूरा रिपीट कर दूंगा। लेकिन इस बात को समझिए, ऊपर ऊपर से अगर पढ़ेंगे हम तो टीचर बहुत बढ़िया लगेगा आपको, आपको लगेगा कि ये दुनिया का बेस्ट टीचर है। क्यों? ऊपर ऊपर से पढ़ा दिया, लेकिन सिलेक्शन नहीं होगा उससे। एक ही दिक्कत की बात है, जब फिफ्थ मई को एग्जाम देने जाओगे तो कटा कटा फील होगा कि यार ये क्या हो गया, पढ़ा तो पूरा था, रिवाइज भी पूरा करा था, लेकिन फिर फिर भी हमारे नंबर नहीं आ रहे हैं, मॉक टेस्ट में हमारे नंबर नहीं बढ़ रहे हैं, समझ रहे हो? तो अगर तो इसलिए डिफिकल्ट सवाल लेके आता हूं, तो थोड़ा सा अगर दिमाग कहीं पे लगाना चलेगा तो च, मैं रिपीट करूंगा। मेरी बात सुन, K two C R two O seven है, इसके साथ रिएक्शन कर रहा है, इसको बोलते हैं ferrous oxalate. K two C R two O seven का तो एन फैक्टर पता है ना हमें, छह होता है। हाँ, दिक्कत क्या थी इसका एन फैक्टर निकालने में। अब मैंने इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट देख ली, आयरन की प्लस टू है, कार्बन की प्लस थ्री है, तो क्या आयरन प्लस टू से प्लस थ्री जाएगा? जाएगा, ले गया मैं उसे, बिल्कुल सही। अब कार्बन भी यहां पे मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में नहीं है, मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कार्बन की कितनी होती है? प्लस फोर, यहाँ पे ये प्लस थ्री में ही है, तो इसका भी ऑक्सीडेशन हो सकता है, तो मैंने इसका भी करा दिया। देख यहाँ पे प्लस थ्री रह गया आयरन को, और कार्बन को प्लस फोर ले गया। हाँ, फिर मैंने वही जो मेरा एन फैक्टर निकालने का जो फॉर्मूला था, change in oxidation number into number of atoms, वो कर लिया। तो आयरन के लिए वन आया, कार्बन के लिए टू आया, तो टोटल एन फैक्टर कितना हो गया? तीन। टोटल एन फैक्टर कितना हो गया? तीन। अब अब तो मैंने फिर जादुई इक्वेशन लगाई, जादुई इक्वेशन लगाई, N one into N F one equals to N two into N F two. मुझे नंबर ऑफ मोल्स इसके पूछे थे, तो मैंने इसके वन ही रख दिए K two C R two seven के। N F one, K two C R two seven का एन फैक्टर कितना है? छह, छह लिख दिए। इसके मोल्स मेरे को दे रखे हैं सवाल में वन, इसके मोल्स मैंने निकाल दिए थ्री, तो एन वन कितना आ गया? हाफ आ गया। बताइए पहले क्वेश्चन में एन फैक्टर फाइव कैसे आया? बेटा अब ये चीजें समझिए यार, ये कितनी बार बताएंगे बेटा एक ही चीज। इसमें एन फैक्टर फाइव क्यों आया? क्योंकि एसिडिक मीडियम है, तीन बार बता चुके हैं बेटा, अब ऐसे सवाल मत पूछो। ये देखो एसिडिक मीडियम है ना, यहाँ पे देखो बेटा, आपको कितनी पहले बता दिया था मैंने, ऐसे ऐसे सवाल मत करो बेटा, ये चीजें आपको याद करनी पड़ेंगी, है ना। यहाँ देख, यहाँ देख, ये बता दिया था, acidic medium K M N O four N factor पांच, न्यूट्रल तीन, बेसिक एक। समझे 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 समझे?
ठीक है, ठीक है, एक लास्ट पॉइंट देख लो बेटा, आयोडीन। आयोडीन भी क्या होता है बेटा, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। यहाँ पे देखो आयोडीन, सबसे पहले आयोडीन में इंडिकेटर क्या होता है, स्टार्च सोल्यूशन, एनसीईआरटी में दे रखा है ये, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन सुन लीजिए और एंड में सुन के जाना, मेरे को आपसे बातचीत करनी है, आपसे बातचीत करनी है। अब यहाँ पे देखो आयोडीन दो तरीके की टाइट्रेशन दिखाता है, एक बेटा आयोडीमेट्री, एक बेटा आयोडोमेट्री, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आयोडीमेट्री में क्या होता है, डायरेक्टली आयोडीन इज यूज्ड, मतलब देखो पहले स्टेप में आयोडीन आ गई, पहले स्टेप में आयोडीन आ गई, बिल्कुल आ गई, बिल्कुल आ गई। तो यहाँ पे देखो इस तरीके से हम लोग याद करेंगे इसे, इस तरीके से आयोडी आई है ना, तो डायरेक्टली आयोडीन इज यूज्ड। यहाँ पे देखो आयोडो है, तो यहाँ पे directly iodine is not use. तो पहले स्टेप में आयोडीन बनाई जाती है, पहले स्टेप में डायरेक्टली आयोडीन बनाई गई है, फिर दूसरे स्टेप में उसे यूज किया गया। देखो दूसरे स्टेप में उसे यूज किया गया, पहले स्टेप में यूज नहीं करते, पहले स्टेप में यूज नहीं कर सकते हैं। हाँ जी, सौ सोमनदीप जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे आपका चैप्टर बेटा फिनिश होता है। एक छोटा सा पोर्शन जो बैलेंसिंग ऑफ रिएक्शन है वो बेटा कभी भी पढ़ा देंगे, उसमें घबराइए मत, उसमें घबराइए मत, कभी भी पढ़ा देंगे, है ना। यार आप लोगों का जोश कैसे कम हो गया यार, स्टार्टिंग के तीन चार, तीन चार दिन तो बहुत जोश रहा आप लोगों के रफ्तार में, अब जोश कैसे कम हो गया है यार? कहीं और, कहीं और सीरीज स्टार्ट हो गई है ऐसा, कहीं और सीरीज स्टार्ट हो गई है, जोश कैसे कम हो गया है यार? मेरा जोश तो कम नहीं हुआ है यार, मेरा जोश तो कम नहीं हुआ है। आप लोग यार ऐसे मत करिए यार, प्लीज, आप लोग प्लीज ऐसे मत करिए यार ना। सिलेक्शन नहीं होगा बेटा, फिर सिलेक्शन नहीं होगा भाई, सिलेक्शन नहीं होगा। मैं यार इसको आइकॉनिक सीरीज बनाना चाह रहा हूँ, मैं ये चाह रहा हूँ कि यार इसमें सब बच्चे पढ़ें, अच्छे से सीखें, कोई कंटेंट मिस नहीं कर रहे, एकदम डिटेल में पढ़ा रहे हैं बेटा चीज़ें, और यहाँ पे बेटा आपका जोश कम होते जा रहा है यार। जब बेटा टीचर, टीचर को तो नीट देना भी नहीं है, मुझे थोड़ी ना नीट देना है यार। ऐसे ऐसे चलेगा तो बेटा फिर मैं बंद कर दूंगा यार, ये ऐसे चलेगा तो फिर बेटा रफ्तार बंद कर दूंगा मैं, है ना। फिर नई सीरीज ले आएंगे, है ना, नई सीरीज में ही आते हो आप लोग, नई सीरीज में ही आते हो बेटा आप लोग स्टार्टिंग के दो तीन सेशन में, है ना, फिर नई सीरीज ले आते हैं, कोई दिक्कत नहीं। रफ्तार को बेटा कुछ और नाम रख लेते हैं, यलगार रख देते हैं, इसमें क्या हो गया, नामों की कमी थोड़ी ना है, नामों की कमी नहीं है बेटा, कोई कमी नहीं है, है ना, यलगार रख देते हैं बेटा नाम।
चलो कोई नहीं, देखते हैं, देखते हैं। चलिए चलिए आ जाओ बेटा। अब देख लो, सुन लो, ये सैटरडे को क्लास नहीं होगी, पी ब्लॉक वाली क्लास कल नहीं है, सुन लो, पी ब्लॉक वाली क्लास कल नहीं है, संडे को क्लास है। पी ब्लॉक, पी ब्लॉक वाली क्लास संडे को क्लास है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। लेकिन लाइक बेटा उसमें अभी ही करेंगे। चलो बेटा हर बार की तरह आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, वहां आ जाओ, सेशन में आ जाइए, सेशन में आ जाइए। पी ब्लॉक का बेटा सेशन पिन कर रखा है, वहां चलेंगे, वहां लाइक करेंगे, वहां चलेंगे, वहां लाइक करेंगे। संडे मिलेंगे बेटा हम लोग, संडे, संडे टाइमिंग वही रहेगी शाम साढ़े छह बजे, टाइमिंग वही रहेगी शाम साढ़े छह बजे। चलो बेटा चलो, मैं भी चल रहा हूँ बेटा, चलिए चलिए बेटा, चलिए चलिए, लाइक करके आ जाओ जी, आ जाओ जी। कहाँ हैं हम? ओहो हो हो हो, आ गए हम, आ गए हम बेटा, आ गए हम बेटा, हम्म, आ गए, आ गए या नहीं आ गए? कुछ नालायक अभी भी नहीं आए, कुछ नालायक अभी भी नहीं आए। चलो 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 बेटा, जोश हाई रखिए यार, है ना, वरना बेटा आप लोग मेरे को फोर्स कर रहे हो फिर सीरीज चेंज करने को, है ना। आप लोग मेरे को बेटा फोर्स कर रहे हो सीरीज चेंज करने को, फिर आ, आप ही लिखोगे कमेंट सेक्शन में कि ये, ये रोज नई सीरीज लॉन्च करते हैं, है ना। नई सीरीज इसलिए लॉन्च करनी होती है क्योंकि बेटा आप लोगों का जोश चार लेक्चर के बाद खत्म हो जाता है, चार लेक्चर के बाद आप लोगों का जोश खत्म हो जाता है ना, है ना। फिर नई सीरीज लॉन्च करनी पड़ जाएगी, है ना, फिर गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। फॉलो करो एक ही सीरीज, इसी से सिलेक्शन होगा। क्यों दे रहे हैं यार इतना सब कुछ मटेरियल, फिर क्यों दे रहे हैं? बंद कर देते हैं ये सब कुछ, बंद कर देते हैं ये सब कुछ, क्यों दे रहे हैं भाई इतना सब कुछ मटेरियल? हम्म हम्म प्लीज यार, है ना, फॉलो करिए, सीरियसली फॉलो करिए, सीरियसली फॉलो करिए, सीरियसली फॉलो करिए, ठीक है। चलिए बेटा, चलिए बेटा, ये रिवाइज कर लेना स्टार्टिंग के चार पांच चैप्टर, मैं बता रहा हूँ, mole, atomic, periodic, chemical bonding, ये स्टार्टिंग के चार पांच चैप्टर रिवाइज कर लेना, स्टार्टिंग के चार पांच चैप्टर रिवाइज कर लेना। महा प्रैक्टिस सेशन आ रहा है नेक्स्ट वीक ही, है ना, रिवाइज करके आएंगे तब जाके मजा आएगा, तब मजा आएगा, ठीक है। चलो, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. मेरे को कमेंट करके जरूर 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 बताइए कि किस तरीके की सीरीज लग रही है आपको, कितना इंप्रूवमेंट हो रहा है आपको, कितना मजा आ रहा है, मुझे डेफिनेटली बताइए कमेंट करके, ठीक है। चलिए, thank you very much, thank you very much, have a great day, see you guys, bye bye. खूब मेहनत करिए, सिलेक्शन लीजिए, इसी साल हम लोगों को एक अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में जाना है, ठीक है। चलिए, thank you, thank you, thank you, have a great day.